नमस्कार, StudyIQ IAS हिंदी में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं virad dubey. आज एक बार फिर से श्रृंखला की अगली कड़ी में यानी 12वें भाग में आधुनिक भारत के इतिहास को लेकर हम आपके समक्ष उपस्थित हुए हैं। और आज के इतिहास में क्षेत्रीय शक्तियों के उदय में अब कुछ नए आज के जो राज्य हैं उनके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। इससे पहले वाले, ठीक पहले वाले लेक्चर में यानी कि कल के लेक्चर में हमने मैसूर राज्य के उदय के बारे में बात किया था। ठीक है, उसके पहले अवध वगैरह और तमाम सारे दूसरे राज्य जैसे कि हैदराबाद, बंगाल और इन सब चीज़ों के उदय के ऊपर हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं। ठीक है, तो आज हम शुरुआत करेंगे, लेकिन शुरुआत से पहले जैसा कि कल जब मैं, मैंने देखा तमाम सारे स्टूडेंट्स वीडियो देख रहे थे, बहुत अच्छी तरीके से अप्रिशिएट भी कर रहे थे, चीज़ों को समझ भी रहे थे, स्टोरी वाइज पढ़ने में उन्हें आनंद भी आ रहा था और आशा करेंगे कि आज भी आपको वही आनंद प्राप्त होगा और ज्ञान भी प्राप्त होगा। इसी क्रम में मैंने आपको कहा है कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम आया करे या कुछ पॉइंट ऐसे हैं जो आपको समझ में नहीं आते हैं, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिए। मैं अगले दिन उसका उत्तर आपके समक्ष प्रस्तुत करने का प्रयास करूंगा, रखने का प्रयास करूंगा। तो चलिए हम शुरुआत करेंगे, लेकिन मैं आपके सामने ज़रा कुछ स्टूडेंट्स के जो प्रश्न हैं उनको ले लेता हूं। कुछ स्टूडेंट्स के क्वेश्चंस हैं जो उन्होंने कल बत-, कहे थे, करे थे, उनके बारे में डिस्कशन कर लेता हूं। एक स्टूडेंट है, उन्होंने कहा कि सर इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ जैसे टीपू, हैदर, हेस्टिंग्स, क्लाइव, ये सब जो हैं इनके, अ, नीतियों पर चर्चा कर लीजिए और सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक, कल्चरल वगैरह जो चीज़ें हैं उनके ऊपर चर्चा कर लीजिए। तो ये जो है ये चर्चा अलग से होगी। अभी हम ब्रिटिशर्स, अभी ऐसा है कि जिस चीज़ को हम पढ़ रहे हैं उसे समझने का प्रयास करें। अभी हम क्या पढ़ रहे हैं कि 18वीं शताब्दी में कैसे क्षेत्रीय शक्तियों का उदय हुआ, ना कि हम उन शक्तियों के बारे में पढ़ रहे हैं। एग्जैक्टली हमने मैसूर नहीं पढ़ा है, एग्जैक्टली हमने जो हैदराबाद निज़ाम है वो नहीं पढ़ा है, बस उस समय कैसे उनका उदय हुआ उनके बारे में पढ़ा है। अवध के बारे में पूरा इतिहास हमने नहीं पढ़ा है। जब उन चीज़ों को हम कवर कर रहे होंगे तो वहाँ उनके बारे में हम विशेष तौर से बताएंगे। बाकी कुछ हिस्सा कला एवं संस्कृति के पोर्शन में जब कवर किया जाएगा तो वहाँ बताया जाएगा। तो थोड़ा सा आपको, क्योंकि इतिहास एक, एक हिस्से में नहीं है, बहुत सारे हिस्से में है, बहुत तरीके से पढ़ना होता है। इसका एक कंटिन्यूअस सीक्वेंस नहीं बनाया जा सकता है कि आप सोचो कि इसके बाद ये पढ़ लें, उसके बाद वो पढ़ लें और एक हमारा सीरीज बन जाए, ऐसा नहीं होगा। आपको बार बार सीरीज में बैक होना पड़ेगा। ठीक है, तो एक तो ये बात हो गई। इसके अलावा एक अगला प्रश्न किया था किसी स्टूडेंट ने, उनका क्वेश्चन है, उनका कहना है कि जब अहमद शाह अब्दाली ने मराठों से पानीपत का युद्ध किया 1761 में, तो शाह आलम सेकंड ने अब्दाली का साथ दिया था, और जब बस बक्सर का युद्ध हुआ 1764 में तो अहमद शाह अब्दाली को साथ क्यों नहीं लिया, या अहमद शाह अब्दाली ने साथ क्यों नहीं लिया? अगर वो साथ लिए होते तो इंग्लिश हारते, ऐसा उनका कहना है। तो मेरे ख्याल से, अ, अ, शाह आलम द्वितीय के बजाय शायद वो शुजाउद्दौला कहना चाह रहे हैं, ऐसा कुछ है। देखिए 1761 में पानीपत का युद्ध होता है, ये बात सही है। उस और ये युद्ध बेसिकली किसके बीच हो, किस किन के बीच हो रहा है? अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच हो रहा है।
और जिस समय अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच हो रहा है उस समय मुगल का मुगल जो सत्ता है वो लगभग शून्य है, उस पर मराठों ने कब्जा कर रखा था या संरक्षण पूरी तरीके से प्रदान कर रखा था। मराठों की शक्ति आगे ना बढ़े इसीलिए अवध को प्रॉब्लम आ रही थी, इसीलिए अवध के शुजाउद्दौला ने अहमद शाह अब्दाली का साथ दिया था। तो ये वाला एंगल तो ये था। उसके बाद जब आप बक्सर के युद्ध की बात कर रहे हैं तो बक्सर के युद्ध में, बक्सर के युद्ध के समय स्थिति कैसी हो गई, सत्रह सौ चौंसठ में हम लोग आ चुके हैं और सत्रह सौ चौंसठ में स्थिति ये हो गई है कि जब यहाँ से मराठे जब पानीपत के युद्ध के बाद हारे तो उसके बाद मराठों ने दिल्ली का संरक्षण जो है छोड़ दिया और दिल्ली में फिर से जो है शासन एक तरीके से थोड़ा पटरी पर आया। तो अब ब्रिटिशर्स का इंटरफियर जो है वो बंगाल में बढ़ गया था और बंगाल में मीर कासिम वहां पर बैठा हुआ है, मीर कासिम को हटा, मीर जाफर वहां बैठा हुआ है, मीर जाफर को हटा के मीर कासिम को बैठाया, फिर मीर, मीर कासिम को हटा के फिर से मीर जाफर को बैठाया गया, है ना। तब जाकर के कहीं आप देख सकते हैं कि तो मीर कासिम जो है जब वो पदच्युत हुआ बंगाल की राजगद्दी से, तब वो सहायता के लिए भागा। किसके पास भागेगा? दिल्ली की तरफ। लेकिन दिल्ली का जो शासक है वो तो अवध के संरक्षण में हो चुका था उस समय, मैंने आपको बताया था, है ना। यही तो प्रश्न था आपका। जो शाह आलम द्वितीय थे वो तो शुजाउद्दौला के पास खुद ही संरक्षण लेने गए थे। तो बेसिकली एक जो सहायता ली गई है वो अवध से ली गई है, ठीक है। तो अवध उस समय जो शुजाउद्दौला है वो शक्ति से परिपूर्ण है, भरपूर है, मतलब उसे पूरी उम्मीद है कि वो ब्रिटिशर्स को जीत लेगा और वैसे भी ये संयुक्त सेना है तो आसानी से जीत हासिल हो जाएगी। तो यहाँ कोई नीड महसूस नहीं हो रही है कि हम अहमद शाह अब्दाली को भी बुलाएं। पहले नीड महसूस हुई थी कि वो अकेले मराठा को नहीं हरा सकता था, इसलिए उसने अहमद शाह अब्दाली को बुलाया था। लेकिन यहाँ उसे मालूम है कि आसपास के जो पड़ोसी राज्य थे वो भी बड़े हो चुके थे, अब तक साम्राज्य में शामिल हो चुके थे अवध के। तो अवध एक बड़ी शक्ति बन गया था। बंगाल की जो छोटी बहुत सेना है वो तो साथ दे ही रही थी, थोड़ा बहुत शाह आलम द्वितीय की सेना भी साथ देने के लिए तैयार थी, तो मिला जुला के काफ़ी बड़ी सेना थी, उसे लगता था कि हम हरा देंगे। वो तो बाद में बैटल के दौरान ऐसे कॉन्सिक्वेंसेज हुए कि वो युद्ध हार गया, तो वहां पर साथ देने की बात नहीं आती है। तो आई होप कि आपको ये पॉइंट भी क्लियर हो गया होगा। ऐसे कुछ ही एक दो पॉइंट्स थे जो स्टूडेंट्स ने पूछे थे और मुझे उम्मीद है कि आप सब लोगों को बाकी पॉइंट्स जो हैं वो अच्छी तरीके से समझ में आते रहे होंगे। और आज के सेशन से अगर संबंधित कोई प्रश्न आपके मन में उठे तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा, अगले दिन हम उसको उठाएंगे, जैसे आज के स्टूडेंट्स के जो क्वेश्चंस थे वो उठाए थे। तो निश्चिंत होकर के पढ़ाई कीजिए, शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की, ठीक है। चलिए देखिए, आज हम लोगों को ये इकाई दो तो लगातार चल ही रही है, इसके सबके बारे में मालूम है और सभी लोगों को पीडीएफ जो है वो मिल जाता है, ये मैंने बताया है आपको। पीडीएफ पाने के लिए आप इसे स्कैन कर सकते हैं, आप सिंपली आप इसे स्कैन करिए और जुड़ जाइए, या फिर ये टेलीग्राम है, आप इस पर लिखिए और आराम से टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं हमारे साथ। क्लियर?
यहाँ पर अगर हम देखें तो यूरोपियों के आगमन की बात हो रही है, ब्रिटिश शक्ति के सुदृढ़ीकरण की हम लगातार बात कर रहे हैं और इस क्रम में जो अलग अलग क्षेत्रीय शक्तियां हैं जो 18वीं शताब्दी में उदित हो रही हैं उनके बारे में चर्चा करें। और आज हम इस क्रम में 18वीं शताब्दी में, 18वीं जो सदी है उसमें उदित होने वाले राज्यों में आज इन तीन राज्यों के ऊपर चर्चा करेंगे, सिख, राजपूत और जाट राज्य जो है वो कैसे अपनी शक्ति को सामने रख रहे हैं और कैसे फाइनली ये ब्रिटिशर्स में मर्ज हो रहे हैं, इनके ऊपर चर्चा हम करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम सिख जो उदय है, सिखों का या सिख राज्य जो है उसका उदय कैसे हुआ रहा है या हुआ है, इसके बारे में चर्चा करते हैं। जब हम सिखों की बात कर रहे हैं तो स्वाभाविक सी बात है कि वास्तविक रूप में अगर देखा जाए तो जब गुरु नानक देव जो थे या सिखों के जो प्रथम गुरु हैं जिन्हें हम गुरु नानक देव के नाम से जानते हैं, आ, उन्होंने सिख धर्म के एक तरीके से शुरुआत करी, प्रथम गुरु के रूप में उनको जाना जाता है। और उसके बाद बहुत सारे, मतलब कह सकते हैं कि दस गुरु हैं सिख धर्म में। सबसे पहले तो आपने गुरु नानक देव का ही नाम लिया, उसके बाद गुरु अंगद हैं, अमरदास जी हैं, इसके बाद रामदास जी हैं, अर्जुन देव जी हैं, हरगोविंद जी हैं, हरसहाय जी हैं, हरकिशन सिंह जी हैं, तेग बहादुर सिंह जी हैं और फिर अंत में आपने देखा कि गुरु गोविंद सिंह जी। तो इस तरीके से सिखों में ये आपके दस गुरु हो गए। और गुरु गोविंद सिंह के बाद अगर हम देखें तो व्यक्तिक रूप से अगर देखा जाए, व्यक्ति के तौर पर देखा जाए तो किसी को गुरु नहीं स्वीकार किया गया है और फिर गुरु ग्रंथ साहिब को ही अगला गुरु मान करके अभी तक सब लोग उसी तरीके से रहते हैं। तो जो गुरु गोविंद सिंह जी हैं उनके नेतृत्व में सबसे पहले अगर देखा जाए ठीक ठाक तरीके से सिख धर्म का एक राजनीतिक कह सकते हैं कि एक ताकत के रूप में उनको देखा जा सकता है, एक पोटेंशियल के रूप में देखा सकता है। पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस वहां से थोड़ा सा बढ़ता है सिख सिखिज्म का या सिख का। अब उधर हम बात कर रहे हैं जब 18वीं शताब्दी की, तो आप ऐसे समझ सकते हैं कि 18वीं शताब्दी की शुरुआत हुई है और औरंगजेब की मृत्यु हुई है। तो औरंगजेब की मृत्यु के बाद गुरु गोविंद सिंह जो जो थे उन्होंने जो अगला शासक जो कि बहादुर शाह था उसका थोड़ा साथ दिया। और क्योंकि बहादुर शाह का जब साथ हुआ गुरु गोविंद सिंह के द्वारा, तो गुरु गोविंद सिंह को बहादुर शाह ने 500 जात और 500 सवार का मनसब दिया। मनसब जो है वो जात और सवार के आधार पर दिए जाते थे। तो 500 जात और 500 सवार का क्या दिया उसने, मनसब दिया। और गुरु गोविंद सिंह के बाद अगर देखें तो जो अगला जो व्यक्तित्व आता है जो इस पूरी जो सिख सेना है या फिर सिख समुदाय है उसका नेतृत्व ठीक तरीके से करने का काम जो है वो किसने किया है, बंदा बहादुर ने किया है। तो वास्तविक रूप में अगर हम देखें तो सिखों को हम बंदा बहादुर से शुरू कर सकते हैं। कहां से शुरू कर सकते हैं? बंदा बहादुर।
यहां से शुरू करके देखा जा सकता है और धीरे धीरे करके हम दिलीप सिंह तक जो है हम लोग पहुंचेंगे। बंदा बहादुर की बात करें तो 1708 से लेकर के 1716 तक उनका वर्क जो है वो थोड़ा ज्यादा दिखने को मिलता है। वास्तविक रूप में अगर उनके मूल नाम की बात करते हैं तो ये लक्ष्मण सेन के नाम से, लक्ष्मण सिंह के नाम से जो है वो जाने जाते हैं। लक्ष्मण, माफ कीजिएगा, लक्ष्मण देव के नाम से जाने जाते हैं, लक्ष्मण देव। तो ये लक्ष्मण देव हैं, लेकिन पॉपुलर पॉपुलरली अगर देखा जाए तो ये बंदा बहादुर के नाम से फेमस हैं। इसके अलावा बहुत अल्पायु में ये थोड़े से वैरागी हो गए थे, और वैरागी हो गए थे तो इनका एक नाम मिलता है माधव दास वैरागी। इन्हें माधव दास वैरागी के नाम से भी जाना जाता है। और माधव दास वैरागी मतलब फिर जब इन्होंने वैराग धारण कर लिया, घर संसार जब छोड़ दिया, तो वो इधर उधर जो है घूमने लगे। वैराग धारण किया था उन्होंने, और ऐसे घूमते हुए वो साउथ में महाराष्ट्र तक पहुंचे। तो महाराष्ट्र में नांदेड़ एक जगह है जहां पर इनकी मुलाकात जो है वो गुरु गोविंद सिंह जी से होती है। और गुरु गोविंद सिंह जी से मुलाकात करने के बाद ये जो है गुरु, इन्होंने अपने मतलब उनको गुरु के रूप में जब स्वीकार लिया तो ये गुरु के बंदे कहलाए। जब ये गुरु के बंदे कहलाए तब इनका नाम जो है गुरु के बंदे के रूप में, गुरु के बंदे के रूप में इनको बंदा बहादुर कहा गया। क्या कहा गया? तो इस तरीके से तो हमने छोटा सा पॉइंट बता दिया कि बंदा बहादुर कैसे नाम पड़ा, पर ये कोई खास आज के सेशन से अगर देखा जाए तो इसकी कोई खास इंपॉर्टेंस नहीं है, पर थोड़ा बहुत नाम का था तो मैंने आपको बताया। बाकी चीजें जब हम सिख धर्म के बारे में पढ़ते हैं मध्यकालीन भारत के इतिहास में तो वहां पर इनके बारे में विधिवत सीखेंगे। ठीक है, तो अभी यहां तक आपको क्लियर हो गया। अब गुरु गोविंद सिंह जी से मुलाकात करने के बाद जब इन्होंने सिख धर्म को एक्सेप्ट कर लिया तो एक तरीके से हम अच्छा इस, इसके बाद इनको पंजाब में सिखों का रिप्रेजेंटेटिव बना करके भेजा गया। सिखों का राजनीतिक नेतृत्व जो है इन्होंने ही किया है, ऐसे समझ लीजिए। सिखों का सिखों का राजनीतिक राजनीतिक नेतृत्व नेतृत्व जो है, सिखों का जो राजनीतिक नेतृत्व है वो करने के लिए गुरु की आज्ञा से गए। क्लियर हो रही बात? धीरे धीरे करके हम आगे बढ़ रहे हैं, चीजें समझ में आने लगेंगी आपको, बस ध्यानपूर्वक सुनना है लेक्चर के अंत तक, एक एक पॉइंट कनेक्ट करते हुए, क्योंकि मैं बताता हूं तो उससे एक फायदा और एक नुकसान है। फायदा ये है कि अगर आप शुरुआत से इस लेक्चर को देखते हैं तो आपको कोई भी पॉइंट मिस नहीं होगा, ऐसा मेरा प्रयास रहता है। मेरा ये प्रयास रहता है कि आप हर चीज आपके दिमाग से होकर के गुजरती रहे और वहां स्थान प्रदान करें।
प्राप्त करे। लेकिन अगर आप बीच में इस लेक्चर को स्किप करते हैं या फिर बीच से कनेक्ट करते हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि शायद आपको फिर ये टॉपिक कम समझ में आएगा, क्योंकि आपने स्टोरी का पिछला भाग तो छोड़ रखा है, तो अगला भाग थोड़ा समझने में दिक्कत होगी, इसलिए शुरू से लेकर के अंत तक बनिए। इसके अलावा मैं एक छोटा सा अनाउंसमेंट आपके समक्ष और कर देना चाहता हूं। ये मैं लिख दे रहा हूं यहाँ पर अलग से, हालांकि इसे अभी मिटा दूंगा। ये मैं छोटा सा अनाउंसमेंट कर देना चाहता हूँ, नोट कर लीजिए आप इस चीज़ को। अभी तक यानी आज तक आपकी क्लास शाम पाँच बजे से शुरू होती थी, शाम पाँच बजे, ठीक है। तो हफ्ते में ये चार दिन मिलती है ये क्लास आपको, सोमवार, मंगलवार, बुधवार और बृहस्पतिवार, बृहस्पतिवार यानी कि गुरुवार, ये चार दिन मिलती है। और आज गुरुवार है, तो इस हिसाब से आज इस हफ्ते की ये लास्ट क्लास है। कल हम लोगों की मुलाकात जो है वो एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री में दिलीप सर के साथ होगी और शुक्रवार और शनिवार को वहां आप वो पढ़ रहे होंगे। लेकिन ये जो समय है अगले हफ्ते से, नेक्स्ट वीक से इसका टाइम जो है वो चेंज कर दिया गया है और इसका टाइम चेंज करके अब ये पाँच बजे की बजाय साढ़े पाँच बजे से शुरू होगी, फाइव थर्टी पी एम। बाकी डेज यही रहेंगे, डेज में कोई चेंजेस नहीं है, केवल और केवल टाइम चेंज हुआ है। शाम पाँच बजे से खिसका करके आधे घंटे का समय साढ़े पाँच कर दिया गया है, बस, और कुछ नहीं, ठीक है। तो आई होप कि इससे कोई बहुत बड़ी समस्या आपके पास नहीं आने वाली है, बड़े आसानी से आप इस टाइम को मैनेज कर लेंगे। और बहुत सारे स्टूडेंट्स जो मिस कर देते थे, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे थे जिनके मैसेजेस आए, उन्होंने कहा सर पाँच बजे तक तो हमारा ऑफिस ही रहता है, उसके बाद हम नहीं देख पाते, तो ये थोड़ा सा उनके लिए भी हेल्पफुल हो जाएगा कि ऑफिस करने के बाद थोड़ा सा समय निकाल करके एक्स्ट्रा ऑफिस करिए और पढ़िए, ठीक है। तो ये साढ़े पाँच बजे यहाँ पर जुड़ सकते हैं आप लोग। तो सोमवार से, अगले सोमवार से, नेक्स्ट सोमवार से हम जो है आपको साढ़े पाँच बजे मिलेंगे, ठीक। इतनी सी बात ध्यान कर ली होगी सबने। अब क्योंकि इसको नोट्स को यहाँ से हटाना है इसलिए हम इसको मिटा दे रहे हैं, इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। क्लियर हो गई बात, हाँ या नहीं? तो ये नेतृत्व के बारे में हम लोग चर्चा कर रहे थे कि सिखों का जो नेतृत्व है वो बंदा बहादुर जी ने करना शुरू कर दिया है और तब जो है उनका नाम गुरुबख्श सिंह के रूप में जाना गया। जब ये नेतृत्व कर रहे हैं तब ये किस नाम से जान रहे हैं? गुरुबख्श सिंह, ठीक है।
तो गुरु ने ये राजनीतिक नेतृत्व बख्शा है तो गुरु बख्श सिंह है, ऐसे आप याद कर सकते हैं। और इन्होंने ही प्रथम सिख राज्य के एक तरीके से स्थापना करके उसको जो मूर्ति रूप देने का काम है वो किया है। और तकरीबन आठ वर्षों तक संघर्ष करते हुए, क्षेत्रीय संघर्ष, मुगलों से संघर्ष इत्यादि करते हुए तकरीबन 1707 से लेकर के 1715 के बीच में, 1707 से लेकर के 1715 के बीच में इन्होंने अपना जो सिख राज्य है उसको मजबूती प्रदान करने का काम किया है। हालांकि मुगलों के साथ ठीक संबंध नहीं रहे, इसी कारण 1716 में, 1700 1716 की अगर हम बात करें तो 1716 में गुरदासपुर का एक युद्ध हुआ। गुरदासपुर का युद्ध, गुरदासपुर का युद्ध, और ये मुगलों के साथ हुआ, जिस युद्ध में हम कह सकते हैं कि एक तरीके से इनकी हार हुई और फिर इसके बाद इनको कैद कर लिया गया। कैद करके इन्हें दिल्ली ले जाया गया, इन्हें कैद कर लिया गया, इन्हें दिल्ली ले जाया गया। और उस समय दिल्ली में जो मुगल बादशाह था वो फर्रुख शियर था। कौन था? फर्रुख शियर। और ये जो फर्रुख शियर है जिसे घृणित कायर के रूप में भी जाना जाता है, इसी ने बंदा बहादुर को मृत्युदंड दे दिया। इसने बंदा बहादुर को क्या किया? मृत्युदंड दे दिया। तो इस तरीके से ये शुरुआती चीज थी जो मैंने आपको बंदा बहादुर के रिस्पेक्ट में बताई, ठीक है। तो ये जो सिख राज्य है इसमें पहला पॉइंट आप ऐसे नोट कर सकते हो। तो ये आप देख सकते हैं कि शुरुआती तौर से सिख जो साम्राज्य है उसका थोड़ा सा गठन हुआ है। काफी समय बीत गया, 1716 के बाद से तकरीबन 1748 के आसपास अगर हम देखें तो कपूर सिंह नाम के एक व्यक्ति ने तमाम सारे जो छोटे, मतलब सिख जो है फिर असंगठित रहने लगा। पहले तो यहाँ से संगठन शुरू हुआ, लेकिन इनके बाद कोई ऐसा विशेष व्यक्ति आया नहीं जिसने सिखों को एक संगठन प्रदान किया हो, ऐसा कोई विशेष व्यक्ति आया नहीं। लेकिन हम फिर देखते हैं कि करीब 1748 के आसपास एक और नाम हमको देखने को मिलता है, कपूर सिंह। इन्होंने फिर से एक बार जो असंगठित किसान थे, असंगठित जो सिख किसान वगैरह थे, सिख कृषक वगैरह जो थे, इन सबको एक बार फिर से इन्होंने क्या किया, संगठित किया। और संगठित करके कृषकों को संगठित किया और संगठित करके एक दल खालसा की स्थापना की। दल खालसा, ठीक है, दल खालसा को इन्होंने स्टैब्लिश किया। और ये जो दल खालसा है इसका नेतृत्व कपूर सिंह के बाद में जस्सा सिंह अहलूवालिया ने किया। तो कपूर सिंह के बाद कौन है? इनके बाद दल खालसा का नेतृत्व किसने किया? ये छोटा सा पॉइंट ध्यान रखना है। अब आप सोचेंगे सर दल खालसा का यहाँ पे क्या इंपॉर्टेंस है, लेकिन अभी आपको पता चलेगा, बस थोड़ा सा धैर्य रखेंगे। तो जो दल खालसा का नेतृत्व है वो जस्सा सिंह अहलूवालिया ने रखा है। किसने रखा है? जस्सा सिंह अहलूवालिया, अहलूवालिया। थोड़ा सा आपको यहां पर चीजें याद रखनी होंगी और ये याद जो है वो रिवीजन से होगा। असंगठित कृषक जो हैं वो उनको संगठित करके दल खालसा का निर्माण किया गया, जिसको बाद में कपूर सिंह के बाद में किन्होंने लीड किया, जस्सा सिंह अहलूवालिया ने लीड किया। और जस्सा सिंह अहलूवालिया के समय में ही फिर से अगर हम देखें तो जो सिख समाज है वो बारह प्रांतों में या बारह छोटे छोटे बारह छोटे छोटे राज्यों में विभाजित हो गया या क्षेत्रों में विभाजित हो गया। विभाजित छोटे छोटे राज्य या छोटे छोटे क्षेत्र कह सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं। ये बारह छोटे छोटे क्षेत्रों में विभाजित हुआ, जिन्हें बारह मिसल कहा गया। क्या कहा गया? बारह मिसल। तो आपने मिसलों का नाम सुना होगा, अहलूवालिया मिसल, सुकरचकिया मिसल, ऐसे तमाम सारे आपने मिसल जो है नाम सुने होंगे। तो इन्हीं से मतलब बारह मिसलों का निर्माण हुआ और इन्हीं बारह मिसलों में एक मिसल था सुकेर चकिया मिसल। इन्हीं बारह मिसलों में एक मिसल है सुकर चकिया मिसल। ठीक, सुकर चकिया मिसल इन्हीं बारह मिसलों में से एक था। कहीं कहीं सुकेर चकिया ऐसे भी लिखा रहता है कहीं, है ना, तो उसमें उतना परेशान होने की बात नहीं है। सुकर चकिया, इसके मुखिया थे महासिंह, इनके मुखिया थे महासिंह और इन्हीं महासिंह का एक बेटा था, इन्हीं महासिंह से एक बेटे का जन्म हुआ और उस समय ये गुजरांवाला गांव, आपने नाम सुना होगा शायद, गुजरांवाला गांव, यहां पे महासिंह जी का साम्राज्य था या राज्य था। सुकेर चकिया मिसल के मुखिया थे और इसी गांव में एक बच्चे का जन्म हुआ जिसे रणजीत सिंह के नाम से आगे जाना गया, रणजीत सिंह। और अगर हम देखें तो वास्तविक रूप में जो सिख समुदाय आ, या कह सकते हैं कि सिख राज्य जो है उसको ठीक तरीके से कॉन्स्टिट्यूट करने का काम या।
बड़े साम्राज्य के रूप में बनाने या प्रदर्शित करने का काम जो है वो यहीं से शुरू होता है। तो इसके पहले आपने देखा कि कुछ नाम आपको थोड़े से याद रखने हैं, जैसे कि जस्सा सिंह अहलूवालिया का, कपूर सिंह का या फिर बंदा बहादुर का। इनके बारे में इतना नहीं है कि इतनी ही हिस्ट्री है, लेकिन इस हिस्ट्री को अलग अलग इंपॉर्टेंस के तरीके से पढ़ा जाता है। जैसे हम जब सिख राज्य के बारे में पढ़ रहे होंगे, ये कोई हम सिख राज्य के बारे में नहीं पढ़ रहे, केवल हम उस समय की क्षेत्रीय शक्तियों के उदय के बारे में आपको बताते हैं। बात समझ में आ रही है? जब ब्रिटिशर्स के साथ इनके युद्ध होंगे उस समय हम फिर से इनके इनके ऊपर चर्चा करेंगे, लेकिन अभी तो हम केवल ये बता रहे हैं कि कैसे उन राज्यों का उदय हो रहा है, किस किस रूप में हो रहा है। तो महाराजा जो रणजीत सिंह हैं, इनकी माता थी राजकौर और इनकी जो सास थी वो सदा कौर थी। माता कौन है? माता राजकौर, ठीक है। और जो सदा कौर हैं, इन दोनों लोगों ने मिलकर के, ये सास हैं सदा कौर, इन दोनों लोगों ने मिलकर के एक समिति बनाई, एक परिषद बनाई। समिति क्या, हम परिषद लिख सकते हैं यहाँ पर। इन्होंने एक काउंसिल बनाई, परिषद। तो महासिंह की मृत्यु के पश्चात ये सारा काम हुआ और ये जो परिषद बनाई इन्होंने, इन दोनों लोगों ने मिलकर के, सदा कौर और राजकौर जी ने मिलकर के, इसका नेतृत्व करने का काम जो है जिनको दिया गया वो थे दीवान लखपत राय। परिषद का नेतृत्व किसने किया? दीवान लखपत राय ने। लखपत राय, इन्होंने इस इस ये जो कमीशन बना था या जो परिषद बनी थी इसका नेतृत्व किया। तो तकरीबन सत्रह सौ बानवे से लेकर के सत्रह सौ सत्तानवे तक जो सिख साम्राज्य है उसको रिप्रेजेंट करने का काम इसी परिषद ने किया है, सत्रह सौ बानवे से लेकर के सत्रह सौ सत्तानवे तक। और सत्रह सौ सत्तानवे के बाद यानी कि जो भी प्रशासन के कार्य हैं इस परिषद ने ही किए। प्रशासन के समस्त कार्य समस्त कार्य किए गए, यही करते थे। मतलब एक तरीके से क्योंकि लीडर कोई है नहीं, ये अभी उतना योग्य है नहीं, तो इन दोनों लोगों ने मिलकर के एक काउंसिल बनाई है, जो काउंसिल सारे प्रशासन के कार्य करेगी। इस प्रशासन, इस काउंसिल का जो नेतृत्व है वो लखपत राय जी के द्वारा किया जा रहा है। तो समस्त कार्यों का जो संचालन है वो इसी से हो रहा है। लेकिन सत्रह सौ सत्तानवे में रणजीत सिंह जो है इस काउंसिल से स्वतंत्र हुए। सत्रह सौ सत्तानवे में रणजीत सिंह रणजीत सिंह ने स्वतंत्र स्वतंत्र होकर राज्य किया, राज्य प्रारंभ किया। आपको बात समझ में आ गई। अब हमें रणजीत सिंह तक ही आना था तो मैंने पूरी स्टोरी आपको एक लाइन में सुना दी। आई होप कि यहां तक का सारा पॉइंट जो है सभी को स्पष्ट हो रहा होगा, और हो रहा है तो एक बार कमेंट सेक्शन में बता दीजिए कि आपको समझ में आ रही सारी बात है या नहीं। कोई परेशानी हो तो बताइएगा। बीच में बहुत सारी चीजें जो स्किप्ड हैं, और क्यों स्किप्ड है मैं बार बार बता ही रहा हूं आपको। खैर, हालांकि अभी ये बहुत ज़्यादा युवा, मतलब बहुत ज़्यादा बड़े नहीं हो गए थे, 18 साल के, मतलब तकरीबन युवा ही थे, शुरुआती थी। और 18 साल के के ही समय में रणजीत सिंह ने तमाम सारे जो विजय अभियान है वो करने शुरू कर दिए। पंजाब को यूनिट यूनाइट करना, कश्मीर विजय करना, पेशावर, मुल्तान, इन सब जगहों पर लगातार वो जीत जो है वो हासिल करते चले जा रहे थे। यानी कि जो पंजाब का जो साम्राज्य था या जो पंजाब का जो सिख राज्य है, ये धीरे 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 बढ़ता चला जा रहा था। सत्रह सौ अट्ठानवे में अहमद शाह अब्दाली के पोते का नाम यहां लेना इंपॉर्टेंट हो जाता है। सत्रह सौ अट्ठानवे में जमाल शाह नाम का एक अफगानी था, और ये अफगानी जो है अहमद शाह अब्दाली का पोता है। सत्रह सौ अट्ठानवे की एक घटना है। राज्य विस्तार के बारे में ये पॉइंट बताना आवश्यक है। जमाल खान, ठीक है, ये जो जमाल खान है, जमान शाह कह सकते हैं, जमान, इसको मैं मिटा करके फिर से लिख दे रहा हूं, जमान शाह, जमान शाह जो है, इसकी इच्छा ये हुई, मैंने आपको बताया कि ये ग्रैंडसन है किसका, अहमद शाह अब्दाली का। वही अहमद शाह अब्दाली सत्रह सौ इकसठ में जिसने पानीपत का युद्ध किया है, पानीपत का तृतीय युद्ध जिसने किया है। तो ये जमान शाह जो है ये पंजाब विजय की ओर निकला, पंजाब विजय की ओर, ठीक है, पंजाब विजय के लिए निकला। और पंजाब विजय के लिए जब वो निकला तो उसने आ, मतलब कह सकते हैं कि लाहौर पर उसने कैप्चर कर लिया। पंजाब विजय के लिए उस समय उसने क्या किया, लाहौर को जीत लिया। लेकिन जिस समय लाहौर को जीता इसने, उसी समय काबुल में विद्रोह शुरू हो गया। इसी समय क्या हुआ, इसी समय काबुल में विद्रोह हुआ। और जो काबुल में विद्रोह हुआ, इस विद्रोह को संभालने के लिए, इस विद्रोह को ठीक तरीके से मैनेज करने के लिए इसे वापस काबुल की ओर जाना था। तो ये लाहौर से आगे नहीं जा सका। हालांकि ये लाहौर से आगे जाना चाहता था, लेकिन ये लाहौर से आगे नहीं जा सका। और जब ये वापस जा रहा था तो वापस जाते समय वापस जाते समय चिनाब नदी के पास में, या चिनाब नदी के पास में दलदल था, चिनाब नदी को जब पार कर रहा था, चिनाब नदी, इसको पार करने के बाद एक दलदल में इसकी बारह तोपें बारह तोपें ये फंस गई।
अब इसे अतिशीघ्र जो है काबुल वापस भी जाना है, लेकिन इसकी चिनाब नदी के पास में तोपें फंस गई, तो तोप लेके भी जाना बहुत जरूरी था। बारह तोपें मामूली बात नहीं थी उस समय के लिए अगर देखा जाए तो। तो इधर से रणजीत सिंह ने कहा कि आप जाइए, हम आपकी जो तोपें हैं वो निकलवा करके आपको वापस भेज देंगे। विश्वास नहीं हुआ इसे, ये कैसे हो सकता है, लेकिन ऐसा हुआ। तो जब इन्होंने ये जो तोपें थी रणजीत सिंह ने जब वापस कर दी 1799 में तकरीबन अगर देखा जाए तो ये घटना पहुंच चुकी है। बारह तोपें वापस हुई और वापस किसने करवाई निकलवा करके? रणजीत सिंह ने, रणजीत सिंह ने। तो इसी बात से खुश होकर के जमान शाह ने रणजीत सिंह को लाहौर जो है वो दे दिया। यानी लाहौर का पर जो अधिकार है किस तरीके से रणजीत सिंह को मिला है वो इस छोटी सी घटना से मिला है। 1799 में लाहौर पे कब्जा कर लिया एक तरीके से, लाहौर तक पहुंच गई। और इसी समय इसने इन्हें राजा की भी उपाधि दी, राजा की उपाधि, राजा की उपाधि। तो राजा की उपाधि तो यहाँ पे इतनी इंपॉर्टेंट चीज इंपॉर्टेंट चीज नहीं है, इंपॉर्टेंट ये है कि इन्होंने लाहौर जो है वो जीत लिया है इस घटना के पश्चात। इसके बाद इन्होंने और भी राज्य विस्तार किया, जैसे कि अगर हम बात करते हैं तो 1805 में इन्होंने भंगी मिशल हुआ करती थी, अमृतसर का जो राज्य है वो उन्हीं के पास में था। अमृतसर को भंगी मिशल से प्राप्त किया। तो ये भी इस तरीके से अगर देखा जाए तो अमृतसर तक जो है इनका कब्जा हो गया। 1805 में ये घटना घटित हुई, ठीक है, 1805 में। तो ये अमृतसर भी आ गया। 1707 में उन्होंने कई सारी जगहों को, मतलब मैंने मैंने बताया ना, कई काफी राज्य विस्तार किया। 1707 में अगर हम देखें तो अंबाला है, थानेश्वर है, नारायणगढ़ है, फिरोजपुर है, ये सारे राज्य जीत लिए हैं। 1808 में उन्होंने फिर से जो है अपना एक्सपेंशन जो है वो लगातार जारी रखा और सतलज नदी को पार करके उधर से फरीदकोट वगैरह जो है वो भी अपने कब्जे में कर लिया है। तो बहुत सारी जगहों को इन्होंने 1705 से लेकर 1805 से लेकर के 1808 के बीच में जीता है, बहुत। और ये लगातार एक्सपेंशन जो है इनका बढ़ता ही चला जा रहा है, बढ़ता ही चला जा रहा है। अब आपके मन में ये विचार आ रहा होगा कि अगर ये स्वतंत्र सिखों के तौर पर या स्वतंत्र सिख राज्य के तौर पर अगर अपने आप को इस तरीके से फैलाते जा रहे हैं तो बाकी के आसपास के जो साम्राज्य होंगे या राज्य होंगे और इनफैक्ट जो ब्रिटिशर्स होंगे वो इनसे भयभीत होंगे और इनके राज्य प्रसार को रोकना चाहेंगे। तो बेसिकली यहाँ पर हम अंग्रेजों के इंटरफेयर की बात कर लेते हैं, इनके समय में ब्रिटिशर्स का इंटरफेयर किस प्रकार से हुआ। ये इंटरफेयर इस आधार पर हो रहा है कि किसी भी तरीके से जो इनका एक्सपेंशन है, जो पंजाब राज्य में जो दिख रहा है, इस एक्सपेंशन को रोका जाए। इसलिए कंपनी सरकार जो थी उसको जब इनसे बहुत ज़्यादा खतरा महसूस होने लगा तो उन्होंने रणजीत सिंह के लिए कुछ ऐसी टेक्निक सोची कि इनका प्रसार जो है वो सतलज नदी के आगे ना बढ़े। तो सतलज नदी आप देखेंगे कि जो सिंधु की जो सहायक नदियां हैं, सिंधु रिवर जो भी जा रही है, सिंधु रिवर की सहायक नदियों में सबसे नीचे से जो नदी जाती है वो सतलज ही है। यहाँ पर आप इसे सतलज कह सकते हैं अगर हम सिंधु की सहायक नदियों की बात करते हैं तो। और पूरा का पूरा सिंधु नदी के आसपास का जितना भी प्रदेश था ये लगा, लगातार लगभग लगभग जीत गए थे। तो ये हुआ कि भाई सिंधु नदी जो है इस रिवर के ये आगे अगर बढ़ते हैं दक्षिण या दक्षिण पूर्व की तरफ या पूरब की तरफ बढ़ते हैं तो उसके आगे सब आपको मालूम है सब ब्रिटिशर्स का राज्य है, ब्रिटिश इन्फ्लुएंस में है सारा राज्य, तो उसको ये नहीं चाहते हैं कि वहां पर किसी प्रकार से कब्जा हो। दूसरा ये भी चाहते हैं कि जो दूसरे यूरोपीय आक्रमण जो बढ़ रहे थे, नेपोलियन जो वॉर हो रहे थे, उनका खतरा भी ब्रिटिशर्स को था। तो ये चाहते थे कि नेपोलियन वॉर में हम इंक्लूड ना हो, बल्कि किसी न किसी तरीके से हम पंजाब को इंक्लूड कर दें। तो इसीलिए लॉर्ड मिंटो के समय में, लॉर्ड मिंटो के द्वारा ही एक राजदूत भेजा गया महाराजा रणजीत सिंह के पास में। चार्ल्स मेटकॉफ नाम था उसका। किसने भेजा? लॉर्ड मिंटो ने। लॉर्ड मिंटो इसने एक दूत भेजा जिसका नाम था चार्ल्स मेटकॉफ, और इसी चार्ल्स मेटकॉफ और महाराजा रणजीत सिंह के बीच में एक संधि हुई अमृतसर में, जिसे कहा जाता है अमृतसर की संधि। जिसे क्या कहा जाता है? अमृतसर की अमृतसर की संधि। और ये संधि कब हो रही है? 1809 में, 1809 में, ठीक है, 1809 में अमृतसर की संधि होगी। ब्रिटिशर्स कुछ ऐसी संधि की शर्त रखेंगे जिससे उनको विशुद्ध लाभ होने वाला है। अब इन संधि की शर्तों को यदि अगर हम देखें तो किस प्रकार से संधि की शर्तें रही हैं। सबसे पहली शर्त तो ये है कि सतलज जो है वो पंजाब या सिख राज्य की दक्षिण सीमा जो है वो बना दी जाए। पहली शर्त क्या है? सतलज नदी जो है, सतलज, इसे सिख राज्य की, सिख राज्य की दक्षिण सीमा माना गया। ठीक है, तो इसका मतलब अब आप देखिए ये सिख, ये सिख मान मान लेते हैं सतलज नदी है, तो अगर यहाँ पर सिख साम्राज्य है, यहाँ पर सिख साम्राज्य है, तो ये सिख साम्राज्य अधिकतर यहाँ तक एक्सपेंड हो, इससे नीचे एक्सपेंड ना हो, ये इस शर्त में कहा गया, ये बात मानी गई। दूसरा कहा गया कि सतलज के दक्षिण पूर्व की ओर सिख राज्य अंग्रेजों के संगठन में रहेंगे। दूसरी शर्त क्या मानी गई, देखिए किसकी बात करी जा रही है, दक्षिण पूर्व की बात करी जा रही है। ये दक्षिण पूर्व का हिस्सा है, या थोड़ा सा अगर हम इस सतलज नदी को ऐसे बनाए होते तो ज्यादा ठीक था। अगर हम इस सतलज नदी को थोड़ा सा चेंज करें या रहने दीजिए, आप समझ गए होंगे। अगर हम ये वाले, ये वाला जो प्रांत है, ये वाला जो प्रोविंस है, इसकी बात करें तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, दक्षिण पूर्व की, सतलज के दक्षिण और पूर्व की बात हो रही है। ये दक्षिण और पश्चिम इधर हो जाएगा, ये दक्षिण और पूर्व की बात हो रही है। तो सतलज के दक्षिण पूर्व के जो राज्य होंगे, सतलज के दक्षिण पूर्व के जो राज्य हैं, लिख दे रहा हूं यहां पर, सतलज के, सतलज के दक्षिण पूर्व के राज्य या दक्षिण पूर्व में ये माना जाएगा कि ये एक प्रकार से जो ब्रिटिशर्स हैं, अंग्रेज जो हैं, उनके संगठन के साथ ये राज्य होंगे, यानी कि सिख अंग्रेज, सिख अंग्रेज संगठन के राज्य कहलाएंगे। यानी यहां पर किसी प्रकार की प्रशासनिक गतिविधि होगी तो दोनों की सहमति यहां रहेगी। सतलज के ऊपर अगर कोई प्रशासनिक गतिविधि हो रही, उत्तर के जो राज्य हैं उसमें कोई गतिविधि हो रही तो वो सिखों की रहेगी। तीसरा ये पॉइंट कहा गया कि सतलज नदी जो है उसके आ, आ, उत्तर की अगर हम बात करें, उत्तर में सतलज के एक सतलज के उत्तर में सिख साम्राज्य होगा या सिख राज्य होगा जिसमें अंग्रेजी हस्तक्षेप नहीं होगा, यानी ब्रिटिशर्स उसमें हस्तक्षेप नहीं करेंगे, ऐसा उन्होंने कहा। ये संधि की शर्तों में है। चौथा पॉइंट कहा गया कि सतलज के पूर्व में ये ब्रिटिश होंगे, सतलज के पूर्व में कौन होगा, ब्रिटिश होंगे, ब्रिटिश राज्य हैं, राज्य होंगे जिसमें सिख हस्तक्षेप नहीं होगा।
ये भी शर्त रखी गई। मतलब इधर वाला जो पूर्व का राज्य है इसमें पूरा अंग्रेजों का शासन है, आप इधर नहीं आएंगे, और ये आपका शासन है, अंग्रेज उधर नहीं जाएंगे, ऐसा कहा गया। और एक और बात कही गई कि लुधियाना में अंग्रेजी सेनाएं रखी जाएंगी, लुधियाना में अंग्रेजी, अंग्रेजी सेना का दल रहेगा। ऐसी जो है ये संधि की शर्त जो है रखी गई और इस शर्त से ब्रिटिशर्स ने रणजीत सिंह को पूरब की ओर एक्सपेंड होने से रोका। तो अब रणजीत सिंह के पास क्या बचा है कि वो पश्चिम में जो है अपने आप को एक्सपेंड करें, वेस्ट में ले जाएं जितना, सिंध की तरफ, लाहौर की तरफ, काबुल की तरफ, अपना जितना फैलना चाहें वो फैल सकते हैं। क्लियर हो गई बात, हाँ या नहीं? तो ये, ये आपको अमृतसर की संधि में इंपॉर्टेंट चीज मिलती है जो कि पंजाब राज्य के लिए इंपॉर्टेंट है। ब्रिटिशर्स ने ये संधि करी है, जहां जहां ब्रिटिशर्स का इन्वॉल्वमेंट है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद अगर हम देखें तो 1818 में खड़क सिंह और दीवानचंद, इनकी सहायता से 1818 में दीवानचंद, अब ये सहायता कर रहे हैं, आ, क्या नाम है, महाराजा रणजीत सिंह की सहायता कर रहे हैं, ठीक है, दीवानचंद और खड़क सिंह, खड़क सिंह, इनकी सहायता से महाराजा रणजीत सिंह ने मुल्तान जो दुर्ग है, मुल्तान दुर्ग, इस पर कब्जा कर लिया है। ये आ चुका, पश्चिम में आपको जाना है ना, तो पश्चिम एक्सपेंशन कर रहे हैं। 1819 में उन्होंने कश्मीर पर विजय कर लिया, कश्मीर विजय किया, कश्मीर पर सेना भेजी और इसको जो है कश्मीर को जीत लिया इन्होंने। 1821 में डेरा जाट, 1834 में पेशावर, पेशावर थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है, 1834 में पेशावर जीत लिया है। और ये सारे जो है सतलज नदी से पश्चिम की ओर हैं, आप जानते हैं पेशावर पश्चिम की ओर ही पड़ेगा। और 1836 में इन्होंने लद्दाख भी जीत लिया, ये उत्तर में पड़ेगा क्योंकि उत्तर वाली जगहों पर भी इंटरफियर ब्रिटिशर्स का नहीं था। एक्सपेंशन जबरदस्त तरीके से किया है। इसके बाद 1831 के आसपास अगर देखें तो कुछ बलूचिस्तान के जो प्रदेश थे उस पर भी इनका अधिकार हो गया। 1831 में बलूचिस्तान, बलूची या इसको हम बलोच प्रदेश कह सकते हैं, बलोच प्रदेश पर अधिकार किया और यहां पर एक जगह थी जिसका नाम था शिकारपुर। शिकारपुर ये एक जगह थी जिस पर जो है इन्होंने कब्जा कर लिया। अब शिकारपुर बड़ी इंपॉर्टेंट जगह थी। क्यों इंपॉर्टेंट जगह थी? क्योंकि शिकारपुर जो है ये सिंध, जो पश्चिम में सिंध का जो हिस्सा पड़ रहा है, बलूच वाला जो प्रांत है, ये सिंध का, सिंध का आप इसको कह सकते हैं सिंध का व्यापारिक द्वार था, ये व्यापारिक द्वार था। और इस व्यापारिक द्वार पे कब्जा कर लिया है महाराजा रणजीत सिंह ने। और अब वो 1831 में संपूर्ण सिंध प्रांत को जीतने के प्रयास में, और वो जीत भी लेंगे, मतलब सक्षम थे, सब कुछ था। इस तरीके से सिंध तक उनका कब्जा होने वाला था। लेकिन ब्रिटिशर्स को फिर से खतरा हुआ कि यार ये तो मतलब अब हमने उधर फैलने के लिए कह दिया तो ये सिंध तक फैलते चले जा रहे हैं, चले ही जा रहे हैं, चले ही जा रहे हैं, रोक कैसे रोका जाए। उधर रोक लगाई थी आपने अमृतसर की संधि के द्वारा दक्षिण में फैलने से, तो इन्होंने पश्चिम में फैलना शुरू कर दिया। तो फिर ब्रिटिशर्स ने दिमाग लगाया और ब्रिटिशर्स के दिमाग लगाने से ये हुआ कि ब्रिटिशर्स का हस्तक्षेप हुआ। सिंध ने जो है ब्रिटिशर्स यानी अंग्रेजों से सहायता मांगी और उस सहायता का असर ये हुआ कि इन्होंने बातचीत करी इनसे और फिर सिंध में जो है आ, कह सकते हैं कि फिर आक्रमण नहीं किया गया। तो एक तरीके से ब्रिटिश इंटरफियर से या अंग्रेजी हस्तक्षेप से सिंध को जो है विजित नहीं किया गया, जबकि कर सकते थे। उसी के बाद 1831 में लॉर्ड विलियम बेंटिंक जो था उसने सिंध साम्राज्य जो था, सिंध और पंजाब जो ये साम्राज्य जो इनके द्वारा लीड किया जा रहा है, इनके बीच में एक संधि कराई जिसको कहा गया रोपड़ की संधि। रोपड़ की संधि हुई, ठीक है, बेंटिंक के समय में, लॉर्ड विलियम बेंटिंक के समय में। और रोपड़ की संधि में फिर इन्होंने सिंध विजय का जो ख्वाब था, सिंध विजय का जो अभियान है, इसको रोक दिया गया। ठीक है, किसके द्वारा रोका गया? ब्रिटिश इंटरफेयर के द्वारा रोका गया, अंग्रेजी हस्तांतरण या हस्तक्षेप के कारण जो है रोका गया। और आगे कभी इस पर जो है मतलब ऐसा कभी भय हो कि बाद में संधि तो होती थी तो तोड़ी भी जाती थी, कहीं संधि टूट ना जाए, इसलिए 1838 में ब्रिटिशर्स ने सिंध में ब्रिटिश रेजिडेंट बना दिया। 1838 में सिंध में अंग्रेजों ने अंग्रेजों का रेजिडेंट हुआ। अब अंग्रेजों का रेजिडेंट होने का मतलब ये हुआ कि सिंध दरबार जो होगा, सिंध का जो शासन संभाल रहा होगा, वहां ब्रिटिश रेजिडेंट बैठेगा और वहां पर अगर सिंध पंजाब ने हमला किया तो ये ब्रिटिशर्स पर हमला माना जाएगा। तो पीछे की जो संधियां थीं वो उससे प्रभावित हो सकती थी।
तो फाइनली जो है अगर देखा जाए तो ये जो अगर ये चाहते तो ये ब्रिटिशर्स की ये बात को नकार करके इस संधि से इनकार भी कर सकते थे, क्योंकि ये बातचीत के दौरान की तो कोई युद्ध नहीं हुआ था इसमें। लेकिन रणजीत सिंह जो है ब्रिटिशर्स को नाराज नहीं करना चाहते थे। फाइनली सिंध विजय नहीं हो पाई और 1839 में रणजीत सिंह की, रणजीत सिंह जो हैं उनकी मृत्यु हो गई। और इनकी मृत्यु से अगर देखा जाए तो सिंध विजय का जो सपना था ये पूरी तरीके से समाप्त हो गया। सिंध विजय का आप जो ख्वाब देख रहे थे, ये सिख जो है वो अब ये ख्वाब नहीं देखा जा सकता था, इनकी मृत्यु हो गई। अब इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो इन्होंने बहुत एक्सपेंशन किया, लेकिन कई जगहों पर आपने ये भी सुना कि ब्रिटिशर्स ने इनके साथ बातचीत करी और इन्होंने उस संधि को एक्सेप्ट कर लिया, जैसे कि सतलज के दक्षिण में ना जाना, सतलज के पूर्व में ना जाना, सिंध में अपनी सेना को ना भेजना, ब्रिटिश रेजिडेंट को एस्टैब्लिश करने देना, ऐसी तमाम सारी चीज़ें हुई। तो कई सारे लोग ये मानते हैं कि अब अब इसी वजह से ये जो ये जो सारी चीज़ें हुई, इस वजह से अगर हम देखें तो इतिहासकार जो हैं वो रणजीत सिंह को दो तरीके से देखते हैं। एक तो दूरदर्शी मानते हैं और एक जो है वो दूरदर्शी नहीं मानते हैं, अदूरदर्शी मानते हैं। एक ऐसा आपसे पूछा जाए कि ऐसा वो लगातार क्यों कर रहे थे, ब्रिटिशर्स के साथ क्यों तालमेल बना के, मतलब अंग्रेजों के साथ वो तो मित्रवत व्यवहार कर रहे थे, क्यों कर रहे थे मित्रवत व्यवहार? क्या अंग्रेजों ने भी समय पड़ने पर दोस्ती निभाई थी? तो आप देखेंगे कि ऐसा नहीं हुआ। ब्रिटिशर्स ने रणजीत सिंह को जब जरूरत पड़ी तो दोस्ती नहीं निभाई। उत्तर में जब विदेशी हमले हुए तो ब्रिटिशर्स ने साथ नहीं दिया था, जबकि देना चाहिए था, दे सकते थे, नहीं दिया साथ। तो कई ऐसे अवसर आपको, तो दूरदर्शी इसलिए माना जाता है कि उस समय पंजाब जो है वो नवोदित है और अगर वो अंग्रेजों के खिलाफ जाते तो ये जानते थे कि अंग्रेजों की शक्ति फिलहाल हमसे ज़्यादा है और अभी विद्रोह करना ठीक नहीं है। नेपाल इत्यादि ने सहायता मांगी थी ब्रिटिशर्स के खिलाफ, तो इन्होंने नेपालियों की सहायता नहीं करी। मराठों ने मांगी थी अंग्रेजों के खिलाफ सहायता, तो इन्होंने मराठों की सहायता नहीं करी। तो जो लोकल जो कह सकते हैं कि शासक हुए उनसे भी इन्होंने ब्रिटिशर्स के खिलाफ जो है जाकर के सहायता नहीं दी। तो इनके तो मित्रवत संबंध हमको दिखते रहे।
और इसके पीछे एक कारण ये माना जा सकता है कि अगर वो ऐसा नहीं करते तो इतना स्ट्रांग, जो इतना बड़ा आपने जो क्षेत्र अभी देखा, ये एस्टेब्लिश होना लगभग नामुमकिन था। लेकिन जो लोग क्रिटिसाइज करते हैं और इन्हें अदूरदर्शी बताते हैं, उनका भी मानना है, उनका मानना यह है कि भले ही एक बड़े साम्राज्य का आपने एस्टेब्लिशमेंट कर दिया, अधिक से अधिक क्या हो सकता था, आप अंग्रेजों के खिलाफ खड़े होते तो अंग्रेजों से युद्ध करना पड़ता, परंतु अगर आपने क्षेत्रीय शक्तियों का साथ दिया होता तो उस युद्ध में क्षेत्रीय शक्तियां भी आपका साथ दे सकती थी। और ये सब होते हुए भी जिस प्रकार से ये ब्रिटिशर्स संधियां रख रहे थे, इतना तो अनभिज्ञ नहीं माना जा सकता है रणजीत सिंह को कि उन्होंने ये ना समझा हो कि मेरे जाने के बाद अगर कमजोर साम्राज्य हुआ तो अंग्रेज पंजाब पे कब्जा नहीं करेंगे। अगर वो उसे फैलने नहीं दे रहे हैं तो कहीं ना कहीं इस बात में ये ये अंतर्निहित है ये ज्ञान कि ये मौका मिलने पर ब्रिटिशर्स जो हैं वो पंजाब को समाप्त भी करेंगे। ये बात क्या ये नहीं समझते थे? और अगर ऐसा होना था तो हो सकता है कि क्षेत्रीय शक्तियों और नेपाल और इन सब की सहायता से और बड़ा साम्राज्य स्टैब्लिश होता। पॉजिटिव चीज ये भी देखनी चाहिए थी। बहरहाल आप सोचिएगा और बताइएगा कि आप किस पक्ष में हैं, रणजीत सिंह की स्ट्रेटजी के लेके को लेकर के आपके मन में क्या विचार है। ब्रिटिशर्स का पंजाबियों के साथ में, आ, सिखों के साथ में किस प्रकार का संबंध रहा, यानी कि अगर हम अगर हम यहाँ पर अंग्रेज सिख अंग्रेज सिख संबंधों की बात करें तो जैसे ही संबंधों की बात करते हैं तो संबंधों में हमको तुरंत याद आ जाता है कि अंग्रेज सिख युद्ध हुए हैं। दो अंग्रेज सिख सिख युद्ध हैं जो आपको याद रखना है। तो हम पहले प्रथम आंग्ल सिख युद्ध के बारे में बात करते हैं, ठीक है, आंग्ल सिख युद्ध, इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। प्रथम आंग्ल सिख युद्ध की अगर हम बात करें तो ये 1845 से लेकर के 1846 के आसपास तक आपको देखने को मिलता है, 1845 से 46। और महाराजा दिलीप सिंह जो हैं उस समय शासन संभाल रहे हैं और उनके संरक्षण करने के लिए तमाम सारे जो सिख दरबार के लोग हैं वो हैं। तो दिलीप सिंह 1843 से लेकर के अठारह तक उनका शासनकाल आपको देखने को मिलता है। दिलीप सिंह 1843 से अठारह तक, 49 तक, ये 49 लिखा है भाई, ठीक है।
तक ये इनका शासनकाल देखने को हमको मिलता है। तो दिलीप सिंह जी जो हैं, सिख सेना जो थी उस समय इनके नेतृत्व में उसने सतलज को पार किया और सतलज पार करके उधर से ब्रिटिशर्स जो है आक्रमण करने के लिए आ रहे थे। फिर से एक इस तरीके के कॉन्सिक्वेंसेस बन रहे हैं कि भाई युद्ध होगा। तो सिख सेना जो है तकरीबन 11 दिसंबर को, 11 दिसंबर 1845, 11 दिसंबर 1845 सिख सेना जो है वो सतलज पार कर गई। और आपको मालूम है कि सतलज पार करके आगे नहीं जाना था, क्योंकि पिछली जो संधि हुई थी अमृतसर की उसमें यही कहा गया था। और इसीलिए ह्यूगफ नाम का एक ब्रिटिश कमांडर था, सर ह्यूगफ उसको कहते थे, और उसने 1845 में 13 दिसंबर को, दो दिन बाद अगर हम देखें तो इनकी सेना से पंगा लेना शुरू किया 1845 में 13 दिसंबर को। और किसकी अनुमति से ह्यूगफ जो है वो आक्रमण करने आ रहा था, उस पर अनुमति थी लॉर्ड हार्डिंग की। उस समय लॉर्ड हार्डिंग जो है वो, लॉर्ड हार्डिंग जो है वो क्या है, गवर्नर है, गवर्नर जनरल है। तो लॉर्ड हार्डिंग ने घोषणा करी कि भाई क्योंकि इन्होंने सतलज को पार किया है इसलिए अब हम इनसे सीधे सीधे युद्ध करेंगे, बैटल होगा। और इस बैटल में भी अगर हम देखें तो शुरुआत में ब्रिटिशर्स जो है वो बहुत ज़्यादा आगे नहीं है, सिख सेना ही ऐसा लग रहा है कि ब्रिटिशर्स के ऊपर हावी है। लेकिन दो यहाँ पे आ, कह सकते हैं विश्वासघाती भी थे सिख सेना में, जिनमें से एक का नाम लाल सिंह था, एक का नाम तेज सिंह था। ये सेनापति थे, ये सेनापति थे लाल सिंह और तेज सिंह। ये क्या हुए, इनको जो है कह सकते हैं कि इन्होंने विश्वासघात किया। इन्होंने विश्वासघात करके ब्रिटिशर्स का साथ दिया, सेना को युद्ध में लाने में डिले किया तकरीबन दो दिन, और इसका फायदा उठा करके ब्रिटिशर्स ने लाहौर पर अधिकार कर लिया। अंग्रेजों ने क्या कर लिया, इनका लाभ उठा करके अंग्रेजों ने अंग्रेजों ने लाहौर लाहौर पर कब्जा कर लिया। ठीक है, इतना पॉइंट आप समझ जाएंगे। अब ब्रिटिशर्स ने जब लाहौर पर कब्जा कर लिया तो अब लाहौर जीतने के पश्चात इसी लाहौर में संधि हुई जिसे कहा गया लाहौर की संधि। 9 मार्च 9 मार्च 1846, ये हुई है लाहौर की संधि। लाहौर की संधि किसके किसके बीच में हुई? अंग्रेजों और सिखों के बीच में हुई। अब इसमें नई सीमाएं तय हुई, फिर से नई चीजें आई, और जो चीजें आई वो काफी अपमानजनक थी और बहुत ही ब्रिटिश जो सैन्य शक्ति है उसको कमजोर करने वाली हुई। कैसे? सतलज नदी के दक्षिण में जितने भी राज्य होंगे वो सब अब अंग्रेज के होंगे। सतलज के, सतलज के दक्षिण में समस्त राज्य, समस्त राज्य ये किसके होंगे? अब अंग्रेजों के होंगे। समस्त राज्य का मतलब यहां पर यही है कि जो, अ, ब्रिटिश, जो, अ, जो अभी आपने देखा था दक्षिण और दक्षिण पूर्व में जो राज्य थे उसमें सिख और अंग्रेज दोनों थे, सिख और अंग्रेज दोनों थे। यही तो बताया था मैंने थोड़ी देर पहले आपको। ये जरा देखिए, ये सिख और अंग्रेज संगठन वाले राज्य होंगे। अब इसने कह दिया है संगठन और कुछ नहीं है, अब हमारे होंगे, सिर्फ ब्रिटिशर्स के होंगे, आप हारे हैं, ये बात हो गई। और हारे हैं तो हर्जाना भी देना पड़ेगा, हर्जाना देंगे भी आप। हर्जाने के तौर पर डेढ़ करोड़ रुपए जो है वो हर्जाना मांगा गया। डेढ़ करोड़ रुपए, रुपए जो है वो हर्जाना, हर्जाना देना होगा। लेकिन उस समय, अ, जो सिख ट्रेजरी है उसमें डेढ़ करोड़ रुपए नहीं था, पैसे की कमी थी। इसलिए व्यास से लेकर के, यहां पर एक पॉइंट ध्यान रखना है, रखना है कि व्यास से लेकर के, व्यास से लेकर के सिंध तक का जो इलाका है, सिंध तक, व्यास से सिंध तक का जो इलाका है इसे बेचा गया और बेच करके एक करोड़ रुपए यहां से प्राप्त किए गए। एक करोड़ में, एक करोड़ में ये जो है बेच दिया गया। ठीक है, गुलाब सिंह को बेचा गया था, ये गुलाब सिंह को बेचा गया था और गुलाब सिंह ने डेढ़ एक करोड़ रुपए में इसको खरीद लिया। पचास हजार रुपए जो थे वो ट्रेजरी से मिलाए गए। तो ये पॉइंट भी आपको क्लियर हो गया, हाँ या नहीं? तीसरी बात ये हुई कि जो अंग्रेजी सेना थी, अंग्रेजी सेना को कम किया गया, वरना फिर ये संधि तोड़ करके और फिर से विद्रोह कर सकते थे, स्वाभाविक सी बात है। तो सिख सेना में कमी करी गई और बीस हजार केवल पैदल और बारह हजार घुड़सवार। सिख सेना में कमी की गई और इस सिख सेना में कमी के द्वारा क्या हुआ, केवल केवल बीस हजार सैनिक, और ये पैदल सैनिक हैं, पैदल, और मात्र बारह हजार घुड़सवार रखने की अनुमति दी गई। इसी से आप अपनी सेना को संचालित करें। और इतनी सेना ये इतनी कम थी कि आप आगे कभी अंग्रेजों का विरोध नहीं कर सकते थे। और जिन्होंने गद्दारी करी थी इन्हें ही दिलीप सिंह के राज्य में दरबार में मंत्री का पद दिया गया। और दिलीप सिंह की संरक्षिका के तौर पर रानी जिंदा जो हैं, या जिंदा रानी जिनको बोला जाता है, झींदन के नाम से भी जाना जाता है, उनको इनकी संरक्षिका बना दिया गया। समझ में आ रही बात? एक और खतरनाक बात यहां पर हुई है, क्योंकि अभी ब्रिटिशर्स और इनके बीच में जो ये युद्ध हुआ है, क्योंकि अभी राज्य कमजोर हो गया है तो दूसरे लोग रख, कह सकते हैं कि आक्रमण कर सकते हैं। तो दिलीप सिंह की रक्षा के लिए, दिलीप सिंह की रक्षा हेतु, दिलीप सिंह की रक्षा हेतु क्या किया जाएगा, एक वर्ष तक, एक वर्ष तक अंग्रेजी सेना, अंग्रेजी सेना जो है वो लाहौर में रहेगी, लाहौर में। ये तो बहाना था, कारण ये था कि एक वर्ष तक हम रहेंगे तो जो भी छोटे मोटे विद्रोह होंगे उसको हम दबा देंगे। इसके अलावा पंजाब में अंग्रेजी सेना आ जा सकती थी, अंग्रेजी सेना आने की अनुमति, आने की क्या हो गई, अनुमति हो गई। जरूरत पड़ने पे जब ब्रिटिश सेना आना जाना चाहे आ जा सकती थी। यहां तक पॉइंट समझ में आ गया सबको, हाँ या नहीं? इसके अलावा अगर हम देखें तो हेनरी लॉरेंस जो है, सर हेनरी लॉरेंस या हेनरी लॉरेंस, उसे लाहौर में ब्रिटिश रेजिडेंट के तौर पर रखा गया। तो यहां पर एक नाम आपको याद रखना है, हेनरी लॉरेंस। क्या नाम याद रखना है? हेनरी लॉरेंस। ठीक है, हेनरी लॉरेंस। छोटा सा लिख दे रहा हूं, बोल दे रहा हूं बार बार तो आपको समझ में आ रहा होगा। हेनरी लॉरेंस, इसे क्या किया गया? ब्रिटिश रेजिडेंट, ब्रिटिश रेजिडेंट के तौर पर, रेजिडेंट के तौर पर लाहौर में रहेगा।
अब ब्रिटिश रेजिडेंट के तौर पर है तो जितनी भी जो प्रशासनिक कार्य हैं वो इसकी जानकारी में हो रहे हैं, जो भी राजस्व से संबंधित चीज़ें हैं वो सब इसकी जानकारी में हो रहे हैं, और बगैर उसकी जानकारी के अब ये सब चीज़ें नहीं होंगी। तो कहने का मतलब ये है कि आप देखिए कि ये जो संधि हुई है, जिसको आप लाहौर की संधि के तौर पर जान रहे हैं, यहाँ पर ये लाहौर की संधि आप जिसे कह रहे हैं, इस लाहौर की संधि से सब अंग्रेजों को ही तो लाभ है। ये चला गया, ये पैसा आ गया, ये सेना में कमी हो गई, ये इंटरफियर बढ़ गया, ठीक है, और अपना बंदे को मंत्री के तौर पर बैठा दिया है लाल सिंह को, तो ये सब चीजें यहां पर हुई। ठीक, चलिए अब हम आगे बढ़ें अगर, तो हमें समझ में आएगा कि ब्रिटिशर्स जो है केवल इतने से संतुष्ट होने वाले तो थे नहीं। उनका उद्देश्य क्या था? संपूर्ण पंजाब, संपूर्ण पंजाब ये चाहते थे वो अंग्रेज तो, लेकिन वो कोई भी काम एक, एकदम से नहीं कर रहे हैं। तो जो ये लाहौर की संधि हुई इसको अस्थायी संधि के तौर पर देखा गया। मतलब आ, मैंने आपको बताया कि हेनरी लॉरेंस जो है वो वहां पर बना दिया गया था, मैंने आपको दिखाया कि हेनरी लॉरेंस को वहां पर ब्रिटिश रेजिडेंट के तौर पर बना दिया गया था। तो हेनरी लॉरेंस का राज्य कार्यों में बेहद इंटरफेयर हो गया, और इस बेहद इंटरफेयर के कारण हेनरी लॉरेंस ने हेनरी लॉरेंस ने अपने जो दो बंदे बैठाए थे, एक तो लाल सिंह, ये जो मंत्री था, है ना, ये जो मंत्री था, और दूसरा एक नाम आपने देखा था जो कि संरक्षिका बनी थी, जिंदा, ये राजमाता है, एक तरीके से संरक्षिका है तो राजमाता है। इन दोनों दोनों के ऊपर हेनरी ने आरोप लगाया। आरोप कैसा आरोप लगाया भाई? इनको इनका इंटरफेयर हटाना भी था ना। पहले तो इन्हीं की सहायता से अगर हम देखें तो इसी लाल सिंह की सहायता के से अगर देखा जाए तो वो लाहौर को कैप्चर किया, लेकिन तो कुछ देना था तो दिया, लेकिन अब उसको हटाना भी है। तो आरोप ये लगाया कि कश्मीर में जो विद्रोह हुआ है वो आपके कारण हुआ है। तो इनके ऊपर आरोप लगाया गया कश्मीर विद्रोह का, कश्मीर विद्रोह का आरोप लगाया गया। और इस आरोप को लगा करके अगर देखा जाए तो जीना माता जो है इनको भी हटा दिया गया रास्ते से, और जो लाल सिंह था उसको भी रास्ते से हटा दिया गया। और इसके लिए एक ट्रीटी हुई, इसके लिए एक संधि हुई, ये पद से हटा दिए गए, ये पद से हटा दिया, इनको रिमूव कर दिया गया, पदच्युत कर दिया गया इनको, और राजमाता जो थी इनको पेंशन पे भेज दिया गया था। तो जो वो संधि हुई उस संधि को बोला गया भैरोवाल की संधि। किसकी संधि? भैरोवाल की संधि। तो अब जरा देखिए भैरोवाल की संधि क्या है। भैरोवाल की संधि ये भी 1846 में हुई। 1846 में भैरोवाल की संधि हुई 22 दिसंबर को, ठीक है, 22 दिसंबर। अब इस संधि में क्या क्या कहा गया जरा उसको समझिए। भैरोवाल की संधि में क्या क्या पॉइंट्स रखे गए। पहला पॉइंट, आप अभी इससे पहले मैंने आपको अमृतसर की संधि के बारे में बताया है, उसके बाद लाहौर की संधि के बारे में बताया है। अब भैरोवाल की संधि भी बड़ी इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट ये है कि पंजाब के शासन हेतु जो है एक फिर से कमीशन टाइप का बनाया गया और उस कमीशन में आठ सिख सरदारों को रखा गया जो अंग्रेजों के समर्थक थे। तो पंजाब के शासन हेतु, पंजाब शासन हेतु आठ, या आप ऐसे लिखिए कि ब्रिटिश समर्थक, ब्रिटिश समर्थक आठ सिखों को, सिखों का एक परिषद बनाया गया, एक काउंसिल बनाया गया और इन्हीं आठ सिख सरदारों के काउंसिल के द्वारा संरक्षण प्रदान किया गया। किसको? दिलीप सिंह जी को। इसलिए इसको संरक्षण परिषद के तौर पर जाना गया। लेकिन इस संरक्षण परिषद का जो अध्यक्ष होगा, इसका जो अध्यक्ष होगा, भले ही उसमें आठ सिख सरदार हों, लेकिन इसका अध्यक्ष जो है वो हेनरी लॉरेंस ही है। ये भी आपको ध्यान रखना है। हेनरी लॉरेंस जो है वो इसका क्या होगा, अध्यक्ष बना रहेगा। यानी कि इसका मतलब ये आगे चल करके इंटरफेयर करने की जरूरत पड़ेगी इस ग्रुप में तो वो कर सकता है। इसके अलावा ये कहा गया कि परमानेंट एक अंग्रेजी सेना, एक अंग्रेजी सेना स्थायी रूप से लाहौर में रहेगी, लाहौर में रहेगी, स्थायी सेना रहेगी, वहां पर बनी रहेगी। और इस सेना को रखा जाएगा, ये अंग्रेजी सेना है तो इसको सेना को रखा जा रहा है लाहौर में, लाहौर आ रहा है पंजाब के राज्य में, इसके लिए खर्चा भी पंजाब उठाएगा। 22 लाख रुपए, 22 लाख रुपए वार्षिक, ठीक है, 22 लाख रुपए जो वार्षिक का जो खर्चा है ये हमको ध्यान रखना है। 22 लाख रुपए वार्षिक का जो खर्चा है ये खर्चा लाइबल होगा किसके ऊपर? सिख दरबार पर, सिख दरबार देगा। यानी कि पंजाबी सेन, पंजाबी खर्चे पर ब्रिटिश सेना रखी जाएगी पंजाब में ही। कितनी बड़ी बात हो गई। रानी जिंदा जो थी उनको पेंशन के पे नियुक्त कर दिया गया, डेढ़ लाख, डेढ़ लाख वार्षिक पेंशन पर, वार्षिक पेंशन देकर के किसको? राजमाता को, राजमाता जिंदा जो हैं या जींदन जिनको कहा जाता है, वो उनको जो है भेज दिया गया कहाँ? ये बनारस भेज दिया गया, बनारस। तो आप बनारस जाइए, ये बनारस चली गई, डेढ़ लाख रुपए वार्षिक पेंशन पे इनको भेज दिया गया। और लाल सिंह को तो पहले ही हटा दिया गया था पद से, और उस, उसी के कारण जो है यहाँ पर ये परिषद बनाई गई थी। तो ये सब जो है ये आ, कह सकते हैं कि हमको समझ में आता है कि ये जो पूरी की पूरी संधि है ये भी कहीं ना कहीं अंग्रेजों को, अंग्रेजों के द्वारा पंजाब को और कमजोर कर गई। अब स्वाभाविक सी बात है कि आगे की राजनीति जो होगी उसमें यदि अगर ब्रिटिशर्स और दबाव डालेंगे तो या तो विद्रोह होगा, या फिर तो उस विद्रोह में या तो फिर पंजाब जीतेगा या फिर ब्रिटिशर्स जो है वो हमेशा के लिए पंजाब पे कब्जा कर लेंगे। तो यहीं से आपको अब सीखना है द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध, युद्ध के बारे में। द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध, और ये कब से कब तक चलेगा? 1848 से 49 के बीच में, 1848 से 1849 के बीच में ये होगा। लेकिन इसको करने से पहले हम इसके जरा थोड़े कारण जान लेते हैं। क्या कारण रहे होंगे, कारण, कारण क्या रहे होंगे। अगर इन कारणों को समझने का प्रयास करें कि ब्रिटिशर्स क्या इतने पे संतुष्ट नहीं हुए थे जो अभी तक हुआ। तो कारणों में एक कारण तो यह है कि सिख कहीं ना कहीं कमजोर हुए, तो सिख फिर से खालसा के तौर पर रीयूनाइट होना चाहते हैं। ठीक है, सिख जो है क्या करना चाहते हैं, पुनः खालसा की स्थापना करना चाहते हैं, खालसा की स्थापना करना चाहते हैं, रीयूनाइट होना चाहते हैं एक तरीके से। और ये बात ब्रिटिशर्स को पता चल रही है, तो स्वाभाविक सी बात है वो इसके खिलाफ कदम उठाएंगे। दूसरी बात यह है कि उस समय जो गवर्नर जनरल है लॉर्ड डलहौजी है, डलहौजी, और डलहौजी क्या करना चाहता है, और अधिक प्रसार करना चाहता है, और अधिक प्रसार करना चाहता है, विस्तार करना चाहता है।
इसकी चाह है। तो ये चाह भी एक कारण बनेगी कि भाई जो थोड़ा बहुत बचा वो लिया जाए। तीसरा कारण ये है कि जो रानी जिंदा थी, जिनको डेढ़ लाख पेंशन दिया था, उनकी पेंशन कम करके कम कर दी, और कम करके कितनी कर दी? अड़तालीस हजार वार्षिक। तो भाई अड़तालीस हजार वार्षिक कर दी इन्होंने पेंशन, इनकी बहुत ज्यादा कम कर दी, मतलब आधे से भी कम कर दी, एकदम एक तिहाई कर दी ऐसे। इसके अलावा हेनरी जो था, वो जो सिख सेना जो पहले ही मैंने आपको बताया था कि उसमें बीस हजार सैनिक होंगे, बारह हजार घुड़सवार होंगे, उसने सिख सेना को और कम कर दिया। हेनरी ने, हेनरी का मतलब वही हेनरी लॉरेंस, लॉरेंस ने सिख सेना में और कमी करी, और अब कमी करके जो बीस हजार पैदल सैनिक थे उनकी संख्या को घटा करके दस हजार पैदल सैनिक कर दिया। यानी कि दबाव बढ़ाया और सैन्य शक्ति को कम कर दिया, आर्थिक दबाव बढ़ाया, प्रशासनिक दबाव बढ़ाया। और वो जो काउंसिल बनाई गई थी सिख सरदारों की, सिख सरदार जो थे उनकी जो समिति बनाई गई थी, समिति या परिषद जिसको बोल सकते हैं, जो परिषद बनाया गया था इसे संरक्षण परिषद कहा गया था। सरदारों को हटाकर, सरदार हटाकर अंग्रेजी अफसर बैठाए गए, अंग्रेजी अफसर बैठाए गए। तो ये भी एक पॉइंट आपको समझ में आ गया कि भैया ये तो पूरी तरीके से ही इंटरफियर हो गया, अब तो कुछ बचा ही नहीं। और इसके अलावा लाहौर दरबार के मुल्तान के गवर्नर मूलराज को त्यागपत्र देने के लिए कह दिया गया। जो ब्रिटिशर्स, जो पंजाबियों का जो लाहौर दरबार है, वहां पे मूलराज था जो कि मुल्तान का गवर्नर था, तो मूलराज को त्यागपत्र देने के लिए कह दिया गया और इस तरीके से मुल्तान दुर्ग पे भी जो है क्या कर लिया, कब्जा कर लिया। तो पहले मुल्तान किसके पास में था? मुल्तान ये सिखों के पास पे था, तो मुल्तान पर या मुल्तान दुर्ग पर कब्जा कर दिया गया। किसके द्वारा? अंग्रेजों द्वारा। अब जब ये कब्जा कर लिया गया तो स्वाभाविक सी बात है कि विद्रोह इन स्थितियों में एक बार फिर से होना शुरू हुआ, क्योंकि अल्टीमेटली चाह ब्रिटिशर्स के खिलाफ सिखों की ये है। तो अब ये जो विद्रोह हो रहा है ये क्यों हो रहा है, इसको अगर हम समझने का प्रयास करें, उसके ये ये कारण मैंने आपको बताए। अब इन कारणों से नतीजा ये निकला कि युद्ध की स्थिति जो है वो फिर से बननी शुरू हो। तो उस समय लॉर्ड डलहौजी ने एक सेना जो है वो पंजाब की तरफ भेजी।
और उस सेना का नेतृत्व किया लॉर्ड गॉफ ने। लॉर्ड गॉफ के नेतृत्व में, लॉर्ड गॉफ के नेतृत्व में सेना भेजी। किसने भेजी? लॉर्ड डलहौजी ने, लॉर्ड डलहौजी ने। और ये जो सेना है, ये सेना जब पंजाब की ओर चली तो इस सेना ने रावी नदी को पार करके, रावी पार करके, रावी पार करके चिनाब नदी के किनारे, चिनाब के किनारे, रावी नदी पार करके चिनाब नदी के किनारे में एक जगह थी जिसका नाम था रामनगर। और उसी रामनगर में ये दोनों सेनाएं जो हैं, सिखों की और अंग्रेजों की जो है, ये आमने सामने होनी शुरू हुई। 22 नवंबर, 22 नवंबर 1848 को ये दोनों सेनाएं जो हैं वो आमने सामने हैं। ठीक है, ये 1848 से युद्ध शुरू होने जा रहा था, उसका कारण मैंने आपको बता दिया। और अब ये युद्ध यहां से शुरू हो गया। 22 नवंबर 1848 को चिनाब नदी के किनारे रामनगर ये युद्ध हुआ। दोनों सेनाएं जो है इसमें आपस में भिड़ी, लेकिन अंततः युद्ध का कोई नतीजा नहीं निकला। कौन जीता कौन हारा ये नहीं कहा जा सकता था, कोई खास नतीजा नहीं निकला। इसके बाद 13 दिसंबर को सादुलपुर में फिर से युद्ध हुआ। तो एक तो ये हुआ, दूसरा 13 दिसंबर को सादुलपुर, सादुलपुर में फिर से युद्ध हुआ दोनों के बीच में। और सादुलपुर का जो युद्ध हुआ इसमें सिखों को थोड़ा नुकसान ज्यादा हुआ, लेकिन फिर भी यहां पर कोई निर्णय नहीं आया कि अंततः कौन जीता। इसीलिए 13 जनवरी को फिर से युद्ध हुआ। तीसरा 13 जनवरी को, अब 13 जनवरी हो गई तो 1949 हो गया होगा ना, माफ कीजिएगा 1849 हो गया होगा ना, है ना, क्योंकि ये 48 से शुरू हो रहा है। तो ये जो युद्ध हुआ 13 फरवरी को, ये झेलम के तट पर हुआ, झेलम के तट पर ये एक और युद्ध हुआ। और इस युद्ध में ये अंग्रेजों को थोड़ा ज्यादा नुकसान हुआ। कोई चिलिया वाला गांव जगह है, चिलिया वाला, इसको चिलिया वाला युद्ध कहा गया, चिलिया वाला युद्ध, इसको कहा गया चिलिया वाला युद्ध, इसीलिए इसको चिलिया वाला युद्ध कहा गया। तो भाई यहां पर थोड़ा सा अंग्रेजों को नुकसान हुआ, यहां पर सिखों को नुकसान हुआ था, यहां पर अंग्रेजों को नुकसान हुआ। इसमें भी कोई खास जो है अगर देखा जाए तो कोई रिजल्ट नहीं निकला है कि कौन जीता कौन हारा।
और ये सारे युद्ध जो हैं ये लॉर्ड गॉफ के नेतृत्व में लड़े जा रहे हैं। लेकिन अब क्या किया, डलहौजी ने नेतृत्व चेंज कर दिया। लॉर्ड गॉफ जो है अब वो नहीं जाएगा, अब इसकी जगह पे चार्ल्स नेपियर आया। चार्ल्स नेपियर ये नेतृत्व करेगा, ठीक है। और इसके नेतृत्व में चौथी बार एक युद्ध हुआ अंग्रेजों और सिखों की सेना के बीच में। अभी तक जो वॉर्स हो रहे थे बार बार हो रहे थे, लेकिन कोई निर्णय नहीं निकल पा रहा था। तो इसने चिनाब नदी के किनारे एक युद्ध लड़ा, चिनाब के किनारे। ये चौथा युद्ध है, ये चौथा युद्ध है चिनाब के किनारे जो युद्ध हुआ, इसको बोला गया गुजरात का युद्ध, गुजरात का युद्ध कहा गया इसे, ठीक है। चिनाब के किनारे गुजरात का ये युद्ध हुआ और ये युद्ध हुआ 21 फरवरी को। ये युद्ध कब हुआ? 21 फरवरी अठारह सौ उनचास को ये बैटल हुआ। और इस युद्ध को बोला जाता है तोपों का युद्ध, ये भी कहा जाता है। इसी को हम लोग तोपों का युद्ध भी कहते हैं। और इस युद्ध में सिख जो है वो अंततः पराजित हुए, सिख अंततः पराजित। और सिख जब जो है अंततः पराजित हुए तो हमको ये पता चलता है कि इस युद्ध के बाद ही जो सारा का सारा पंजाब है, मैंने आपको बताया कि ये पूरा जो है ये सब चीजें जो हो रही हैं वो सब सा, सारे पंजाब को जीतने के लिए हो रही है। तो अब जो पूरा पंजाब है वो पूरी तरीके से कब्जे में आ गया। अंततः पराजित होने के बाद समस्त पंजाब जो है ब्रिटिशर्स के पास चला गया। और 29 मार्च अठारह सौ उनचास को एक तरीके से जो सिख प्रांत जो है उसको ब्रिटिशर्स के साथ मर्ज कर दिया गया। 29 मार्च अठारह सौ उनचास, 29 मार्च अठारह सौ उनचास को पंजाब प्रांत जो है वो ब्रिटिश प्रांत में, ब्रिटिश प्रांत में मिल गया। तो इस तरीके से आपने देखा कि संपूर्ण जो पंजाब है उसको कैसे समय दर समय जो है, और फिर उसके बाद में भी कुछ ट्रीटीज वगैरह हुई अंग्रेजों और जो दिलीप सिंह है उनके बीच में। जैसे कि ये हुआ कि जो दिलीप सिंह है उनको पढ़ने के लिए लंदन भेज दिया जाए, तो दिलीप सिंह जो है वो लड़ने के लिए, पढ़ाई लिखाई करने के लिए लंदन चले गए। वहाँ पे पाँच लाख वार्षिक पेंशन उनकी रख दी गई, तय कर दी गई। इंग्लैंड चले गए वो, और डॉक्टर लागून करके कोई था जो दिलीप के संरक्षक में था।
उसके बहुत समय बाद ये फिर वापस दिलीप सिंह आए, लेकिन तब तक जो है सारी चीज़ें अंग्रेजों के हाथों में जा चुकी थी। हालांकि जब ये अंग्रेज गए तो उन्होंने वहाँ पर ईसाई धर्म को भी स्वीकार कर लिया, वापस आकर के फिर से सिख धर्म स्वीकार किया। तो बहरहाल जो इंपॉर्टेंट बात थी सिखों के उदय से लेकर के खत्म होने तक की, वो बात हमने आपको यहाँ पर बताई। ठीक है, ऐसा नहीं है कि उसके बाद पंजाबियों ने शासन नहीं किया, लेकिन अब वो अंग्रेजों के निरंतर अंदर में ही रहे। और फिर आगे के जो युद्ध हैं उनको हम लोग ब्रिटिशर्स के साथ पढ़ेंगे। तो ये था हमारा सिख राज्य का उदय। लेकिन अब दूसरे राज्यों की भी चलते चलते बात कर लेते हैं, जैसे राजपूताना राज्य की बात की जाए। राजपूताना राजपूताना राज्य तो मुख्य तौर से अगर देखा जाए तो इसमें बहुत सारे ऐसे लोग थे जिनके मुगलों के साथ जो है कुछ ठीक ठाक संबंध थे। लेकिन अंग्रेज जो हैं, अंग्रेजों की अगर हम बात करते हैं तो उन्होंने आगे चल करके राजपूताना राज्य को भी नहीं बख्शा है। बहरहाल औरंगजेब की जब डेथ हुई तो औरंगजेब की डेथ के बाद जब मुगल साम्राज्य बहुत सब कमजोर हुआ तो राजपूत भी धीरे धीरे स्वतंत्र होने लगे। और उस समय अगर हम 18th सेंचुरी की बात करें तो राजपूतों में दो प्रमुख स्टेट्स के नाम आपको याद रखने हैं। एक तो मारवाड़, वहां पे राणा अजीत सिंह है, मारवाड़, ठीक है, यहाँ जिसको जोधपुर आप कह सकते हैं, जोधपुर के आसपास का जो इलाका है वो राणा अजीत सिंह, अजीत सिंह, ये मुगलों को बिल्कुल पसंद नहीं कर रहे हैं। और दूसरा आप आमेर या अंबेर जिसको बोलते हैं, जयपुर, ठीक है, जयपुर वाला जो प्रांत है, यहां के राजा जो जयसिंह हैं वो वैसे तो मुगल दरबार में अगर देखा जाए तो मनसबदारी इनको मिली थी, लेकिन इनको जो मनसबदारी थी वो उच्च मनसबदारी नहीं थी, उच्च मनसब जो है वो प्राप्त नहीं था, और उच्च मनसब प्राप्त नहीं था इसलिए ये भी जो है क्या करना चाहते थे, मतलब ये भी खफा थे मुगलों से। तो इन लोगों ने स्वतंत्र राज्य की एक तरीके से देखा जाए तो शुरुआत जो है वो कर दी थी। 1707 में अजीत सिंह ने सबसे पहले विद्रोह किया, सबसे पहले 1707 में, 1707 में अजीत सिंह ने विद्रोह किया। और ये लगभग लगभग समय आप देखिए तो 1707 का समय है, औरंगजेब की डेथ हो चुकी है। तो अजीत सिंह ने अपने आप को स्वतंत्र घोषित कर दिया, स्वतंत्र। और जब इन्होंने अपने आप को स्वतंत्र घोषित किया तो इनके जगह पर यानी कि मारवाड़ में जो मारवाड़ था, मारवाड़ में जो शाही फौजदार था, शाही फौजदार उसको हटा दिया, शाही फौजदार को हटा दिया। शाही फौजदार का मतलब क्या है कि ये जो जगह थी मारवाड़ थी, इस पे जो मुगल जो सैन्य प्रणाली है वो यहां पर काम करती थी, तो उसको वहां से हटा दिया और खुद जो है स्वतंत्र हो गया। और इसी बात से मुगल जो है वो परेशान हुए, या फिर यूं कह सकते हैं कि इनसे खफा हुए। आगे चल करके एक मुठभेड़ हुई और उस मुठभेड़ में अजीत सिंह जो है वो पराजित हो गए।
तो इस तरीके से ये जो मारवाड़ है वो फिर से मुगलों के कैप्चर में आ गया, फिर से मुगलों ने उसके ऊपर आधिपत्य कर लिया। और दूसरी बात यहां पर यह हुई कि 1714 में ही अगर हम देखें तो हुसैन अली ने जोधपुर पर दोबारा आक्रमण किया। 1714 में हुसैन अली, ये मुगल गवर्नर है, मुगल गवर्नर है, और इस मुगल गवर्नर ने, हुसैन अली ने ये फिर से जो है यहाँ मारवाड़ पे जो है ये हमला कर दिया है जोधपुर पे, जोधपुर। और इस आक्रमण में अगर देखा जाए तो ये जो हार हुई है इसमें अजीत सिंह को फिर अपनी बेटी जो है फर्रुखसियर से ब्याहनी पड़ी थी। अजीत ने क्या किया, अजीत सिंह की जो पुत्री है उसका विवाह हुआ फर्रुखसियर से, है ना। तो आप बता सकते हैं कि उस समय मुगल शासक कौन था? वैसे रेफरेंस तो हमने दे ही दिया आपको। तो इस तरीके से आपने देखा कि शुरुआत में मतलब राजपूतों ने भी पहले तो मुगलों के साथ ही आप देख सकते हैं, मारवाड़ की बात कर लें, अजमेर की बात कर लें, लेकिन एक सही अहमियत ना मिलने की वजह से इन्होंने अपने आप को स्वतंत्र किया और फिर मुगलों ने इनके ऊपर आक्रमण करके इनकी चीज़ों को कैप्चर करना शुरू किया। लेकिन अगर हम इसी में आमेर की बात करें, आमेर का राजा जो जयसिंह है, आमेर का राजा जो जयसिंह है वो अपने आप को थोड़ा सा ज़्यादा प्रभावशाली सिद्ध कर सका। वास्तविक रूप में जो राजपूत शासक हैं वो जयसिंह के समय में काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध हुए। प्रसिद्ध क्यों हुए? क्योंकि अगर हम जयसिंह की बात करें तो जयसिंह का शासन जो है थोड़ा डिफरेंट टाइप का था। वास्तविक रूप में इसको पूरा अगर देखा जाए तो सवाई मिर्जा राजा जयसिंह के नाम से जाना जाता है और जितने भी राजपूताना शासक हैं उनमें सर्वोच्च शासक के तौर पर अगर देखा जाए तो उस समय में तत्कालीन सर्वोच्च शासकों में यही सर्वोच्च है। माइंड से बहुत ब्रिलियंट है, विधिवेत्ता है, खगोल शास्त्री है। आपने देखा होगा कि जंतर मंतर की स्थापना इसी ने करी जयपुर में। नगर नियोजन प्रणाली जो है इसकी बहुत अच्छी है, आधुनिक जो जयपुर है उसको एस्टेब्लिश करता है ये, वैज्ञानिक दृष्टिकोण का है। तो इसी व्यक्ति ने जयपुर को अगर देखा जाए तो 1727 में विज्ञान एवं कला का केंद्र बना दिया था। 1727 में विज्ञान और कला का केंद्र किसको बना दिया? जयपुर को। तो जयपुर को जो ये नेम फेम मिलता है वो यही राजा जयसिंह के रूप में मिलता है। आगे आपको मालूम है कि जयपुर को हम लोग पिंक सिटी भी कहते हैं, गुलाबी शहर भी कहते हैं। अब ये गुलाबी शहर क्यों कहा जाता है इसको, इसके पीछे भी एक छोटा सा बात है और वो ये है कि सत्रह सौ अठारह सौ छिहत्तर में तकरीबन 1876 की अगर हम बात करें तो 1876 में वहां पे उस समय के जो जयपुर के जो राजा थे, जिसको आप आमेर कह सकते हैं, वो थे सवाई राजा राम सिंह। तो सवाई राम सिंह जो हैं, सवाई राम सिंह, इनके समय में ब्रिटिश या इंग्लैंड की जो महारानी विक्टोरिया हैं उनके आगमन की कहानी है, और उसी के साथ में प्रिंस ऑफ वेल्स आते हैं अल्बर्ट एडवर्ड। तो महारानी विक्टोरिया, महारानी विक्टोरिया और prince of Wales, prince of Wales जो है, प्रिंस ऑफ वेल्स कौन है? एल्बर्ट एडवर्ड सेवेंथ। ये जो है जयपुर आए। ये लोग कहाँ आए? ये जयपुर आए। और जब ये जयपुर आए तो इन्हीं के सम्मान में पूरे जयपुर को गुलाबी जो कलर है, गुलाबी रंग से रंग दिया गया। और तब से जो है ये जो जयपुर है ये पिंक सिटी के रूप में जाना जाता है। तो ये मतलब इस तरीके से देखा जाए तो राजपूत राज्य बेसिकली मारवाड़ जो जोधपुर का प्रोविंस है और आमेर जो जयपुर का प्रोविंस है उसके रूप में मुगलों से पृथक हुआ था। लेकिन इनके ऊपर जो है मराठों ने बार बार आक्रमण किया और मराठों की कई बार इनके ऊपर विजय हमको देखने को मिलती है और फाइनली तो ये फिर ब्रिटिशर्स के साथ मर्ज हो गए। तो कुछ खास इंपॉर्टेंस इनके उदय की है नहीं, लेकिन हमने आपको यहाँ पर छोटा सा पॉइंट बताया। इसी तरीके से अगर हम जाटों की बात कर लें, जाट की, जाट साम्राज्य की अगर हम बात करें तो भरतपुर के जाट कहलाते हैं। भरतपुर के जाट, भरतपुर के जाट। वास्तविक रूप से अगर देखा जाए तो जाट क्या हैं? ये जो दिल्ली, आगरा और मथुरा, बेसिकली दिल्ली, मथुरा और आगरा, इनकी जो सीमांत जो प्रदेश हैं, सीमांत प्रदेश, इन्हीं सीमांत प्रदेशों का जो किसानी या खेती करने वाले, खेती करने वाले जमींदार जो हैं, जमींदार, यही जमींदार ही क्या कहला रहे हैं? जाट कहला रहे हैं। कृषक जमींदार हैं ये जो यहां पर जाट कहला रहे हैं। और ये जो जाट हैं ये औरंगजेब की जो नीति है उसका बड़ा विरोध करते रहे थे। औरंगजेब जो है, औरंगजेब की नीतियों का, नीतियों का इन्होंने क्या किया? विरोध किया, बहुत ज्यादा विरोध किया। और इसी विरोध को अगर हम देखें तो तकरीबन सबसे पहला जो विद्रोह हमको देखने को मिलता है वो तिलपत विद्रोह के रूप में तिलपत के जमींदारों द्वारा किया गया था, उसको लीड किया था गोकुल ने। पहला विद्रोह जो है हमको तिलपत विद्रोह के रूप में देखने को मिलता है, जिसे लीड किसने किया था? गोकुल नाम के एक जाट जमींदार ने लीड किया था 1669 में, ठीक है, सत्रह सौ, सोलह सौ उनहत्तर में। उसके बाद आगे जो अगला विद्रोह है, जो प्रमुख अगला विद्रोह है, वो 1686 में हुआ राजा राम के समय में। 1686 में राजा राम के समय में हुआ। राजा राम के अलावा राजा चेरा ने भी विद्रोह किया। राजा चेरा, ये सारे जाट हैं, इन्होंने विद्रोह किया। सब ये विद्रोह मुगलों के खिलाफ हो रहा है। राजा राम की बात करें तो जो आपने अकबर का जो मकबरा देखा होगा, अकबर का, अकबर का मकबरा कहां पर है भाई, कोई बता सकता है? जरा कमेंट सेक्शन में बताइए अकबर का मकबरा कहाँ है। तो आगरा से 36 किलोमीटर दूर है थोड़ा सा। तो आगरा का जो मकबरा है उससे अकबर की अस्थियां निकाल के, अकबर की, अकबर का मकबरा जो है उससे अकबर की अस्थियां निकाल के, निकाल के इसने जला डाला। तो एक सिंबॉलिक ये विद्रोह है, इसको जला डाला था। तो आप समझ सकते हैं कि किस लेवल तक मुगलों का ये विरोध करते रहे। राजा राम के बाद जो अगला प्रमुख व्यक्ति है वो आपका कहलाता है चूड़ामल या चूड़ामन। चूड़ामन थोड़ा सा स्ट्रांग विद्रोही के रूप में आपको यहां पर देखने को मिलता है। सोलह सौ पंचानवे से लेकर के 1721 तक, सोलह सौ पंचानवे से लेकर 1721 तक ये जाटों का नेतृत्व करता रहा और भरतपुर जो राज्य है उसको सुव्यवस्थित करने का नाम इसी पे आता है, भरतपुर जाट राज्य को जो स्थापित किया है वो इसी ने ही स्थापित किया। तो ये नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि भरतपुर जाट राज्य जो है उसको ऑर्गेनाइज जो है किसने किया है, चूड़ामन ने किया है। और इसी चूड़ामन ने इस चीज को ऑर्गेनाइज करने के बाद थोड़ी ही दूर पर थीम में एक थीम का किला बनाया, थीम दुर्ग का जो है निर्माण किया और ये इसके पास रहा, ये थीम दुर्ग बनाया। लेकिन उसी समय आगरा का एक मुगल सूबेदार था, आगरा का सूबेदार था जिसका नाम था जयसिंह सेकंड। आगरा का सूबेदार, आगरा का सूबेदार जिसका नाम था जयसिंह द्वितीय। ये जो जयसिंह द्वितीय है, इस जयसिंह द्वितीय ने इस थीम दुर्ग पे जो है हमला किया और थीम दुर्ग को जीत लिया। ये दुर्ग को इसने क्या किया, दुर्ग जीत लिया।
और जब ये थीम दुर्ग को इसने जीत लिया तो जो चूड़ामन है वो मतलब उसको काफी आघात हुआ और उसने चूड़ामन ने आत्महत्या कर ली। चूड़ामन ने क्या कर दिया? चूड़ामन ने आत्महत्या कर ली। ठीक है, ये चूड़ामन जो है इस तरीके से खत्म हो गया। इसके बाद अगर हम देखें तो चूड़ामन को, इसके बाद अगर हम देखें तो जाटों को और अच्छा नेतृत्व प्रदान हुआ चूड़ामन के भतीजे के द्वारा। चूड़ामन का भतीजा था जिसने जो है आगे ये जो जाट हैं उनको और ज्यादा संग्रहित किया या इकट्ठा किया। इसका नाम था बदन सिंह। क्या नाम था? बदन सिंह। अब इससे पहले जो शासन आपने देखा है वो किसका देखा है? इससे पहले जो शासन देखा है आपने वो चूड़ामन का देखा है 1721 तक। ठीक है, तो बदन सिंह जो है वो 1721 से लेकर के 1756 तक, 1721 से लेकर के 1756 तक जो है उसने यहां पर इस राज्य को स्टैब्लिश किया या फिर स्ट्रॉन्ग किया। और इसने बहुत सारे किले जो है अलग अलग जगहों पर बनाए। ठीक है, दींग, कुंबेर, इसके अलावा वेद, इसके अलावा आगरा, इन सब जगहों पर, आगरा नहीं भरतपुर कह सकते हैं, भरतपुर, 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 इन सब जगहों पर, ये चार जगहों पर इसने क्या किया, चार जगहों पर दुर्ग बनवाया। किसने? बदन सिंह ने। और इस तरीके से बदन सिंह को पूरे भरतपुर राज्य का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। इसी कारण से इसको हम लोग इसको क्या कहते हैं, पूरे भरतपुर साम्राज्य का वास्तविक संस्थापक इसे मानते हैं या संस्थापक के तौर पर देखते हैं। बहुत पुनर्संस्थापना करी है अपने चाचा के बाद में। ठीक है, तो आप यहां पर लिख सकते हैं भरतपुर, भरतपुर जाट वंश का वास्तविक, ठीक है, भरतपुर जाट वंश का वास्तविक संस्थापक। ठीक, ये छोटा सा पॉइंट है जो आपको ध्यान रखना है। अब इसके बाद अगर हम देखें तो नादिर शाह का जब आक्रमण हुआ तो नादिर शाह के आक्रमण के बाद जब नादिर शाह यहां से वापस चला गया तो इसने आगरा को भी कैप्चर कर लिया। इन जगहों के बाद में इसने आगरा को भी कैप्चर किया, आगरा नादिर शाह के आक्रमण के बाद। और आपको मालूम है कि नादिर शाह के बाद उधर जो है आ, वो अहमद शाह अब्दाली जो है वो उत्तराधिकारी बना था नादिर शाह का। तो उस अहमद शाह अब्दाली ने जो इसने आगरा और मथुरा पे जो कब्जा किया हुआ है, आगरा मथुरा पर कब्जा किया हुआ है, इसको अब्दाली ने क्या किया, अब्दाली ने स्वीकार किया। स्वीकार किया का मतलब ये नहीं कि ये राज्य स्वीकार किया, आगरा और मथुरा का जो राजा है वो राजा स्वीकार किया। किसको? इसी आ, आ, बदन सिंह को, बदन सिंह को राजा स्वीकार किया। और अब्दाली ने ही इसे राजा की उपाधि भी दी, तो ये राजा बदन सिंह के नाम से जाना गया। इसके अलावा अब्दाली ने इसे महेंद्र नाम भी दिया। उसके बाद जाटों में कोई खास नहीं रहा। हाँ, एक नाम आपको सूरजमल देखने को मिलता है, सूरजमल जाट का नाम आपको देखने को मिलता है 1756 के आसपास, ठीक है, क्योंकि 1756 के बाद इनका कार्यकाल खत्म हो गया। तो सूरजमल जो अगला उत्तराधिकारी हुआ उसने थोड़ा सा और इसको आगे बढ़ाया, आगरा, मथुरा, मेरठ और अलीगढ़ तक ले गया। आगरा, मथुरा, मेरठ और अलीगढ़, यहां तक इसने जो है साम्राज्य को क्या कर दिया, एक्सपेंड कर दिया, फैला दिया। और इसी कारण से सूरजमल को जाटों का अफलातून कहते हैं। सूरजमल को क्या कहते हैं? जाटों का अफलातून, जाटों का अफलातून, ठीक है। इसकी मतलब इसको कहा जाता है प्लेटो, प्लेटो यानी अफलातून, अप्लेटो ऐसे उसको अफलातून ऐसे बोला जाता है। उसके बाद जवाहर सिंह आए, राम सिंह आए, केहर सिंह आए, नवल सिंह आए, आते जाते मतलब इन लोगों का साम्राज्य चला गया। और फाइनली 1805 में रणधीर सिंह जो है वो जाटों का सरदार बना, जिसने अंग्रेजों का अधीनता जो है वो स्वीकार कर लिया। 1805 में अंततः जाटों ने रणधीर सिंह जो है, रणधीर सिंह इसके नेतृत्व में अंग्रेजों की अधीनता स्वीकार हो गई, अंग्रेजों की अधीनता स्वीकार हो गई, ठीक है। तो जाटों का भी लगभग लगभग क्या हो गया, काम खत्म हो गया। जाटों के बाद जाते जाते हम थोड़ा सा बंगश जो राजवंश है, रुहेल बंगश वंश जो है, रुहेल बंगश पठान, इनके बारे में भी समझ लेते हैं। ये भी छोटा सा कह सकते हैं कि उदय है। इनके बारे में अगर हम देखें तो इसमें कुछ खास नहीं है। गंगा नदी की जो तलहटी है या गंगा की घाटी वगैरह जो है उसके आसपास का जो क्षेत्र है वो आपका रुहेल बंगश में आता है। तो इसकी एस्टैब्लिशमेंट की अगर हम बात करें तो इसमें एक नाम आता है वीर दाऊद का। एक अफगान था, एक अफगान है जिसने रुहेल साम्राज्य की स्थापना की थी, जिसका नाम था वीर दाऊद।
तो वीर दाऊद ने इसकी जो है स्थापना की थी। अली मोहम्मद खान का भी नाम आप इसमें लिख सकते हैं। तो कुमायूं से लेकर के दक्षिण में गंगा नदी तक का जो प्रांत है वो आ, मतलब कह सकते हैं इनके रुहेलों के अंतर्गत आता था। और इनकी जो राजधानी थी, राजधानी शुरुआत की यानी प्रारंभिक राजधानी इनकी बरेली थी। प्रारंभिक राजधानी जो है बरेली थी और बाद में बरेली से, बरेली जिसको आंवला कहा जाता था, आंवला, और बाद में जो है ये राजधानी ट्रांसफर होकर के रामपुर हो गई। तो बरेली और रामपुर इनकी राजधानियां रही हैं। वीर दाऊद के द्वारा इसे स्टैब्लिश किया गया है। गंगा घाटी तक या कुमाऊं से लेकर के गंगा नदी तक का जो प्रांत है, जो गंगा घाटी के अंतर्गत आता है, वो इसके राज्य क्षेत्र में रहता था। तकरीबन 1742 में अगर हम देखें तो आपने एक नाम सुना होगा जब मैंने आपको शुजाउद्दौला अवध का जो नवाब था उसके समय में बताया था 1742 में, याद आ रहा है कुछ? 1742 में जो शुजाउद्दौला था उसने हाफिज खान जो था, हाफिज रहमत खान, मीरनपुर कटरा युद्ध का नाम याद है? मीरनपुर कटरा युद्ध हुआ था और इस मीरनपुर कटरा युद्ध में जिस 1774 में हुआ था, 1774 में, 1742 में जो हाफिज रहमत खान है वो इसका सरदार बना था, हाफिज रहमत खान। और इसी हाफिज रहमत खान को पराजित करके शुजाउद्दौला ने क्या किया था? शुजाउद्दौला ने जो रुहेलखंड था उसको अपने साम्राज्य में मिला लिया था। याद आ रहा है? तो ये चीज हमको यहां पर ध्यान रखनी है। तो ये युद्ध हार गया था। उसके बाद फर्रुख शियर के समय की अगर हम बात करें, जिस समय मुगल शासक फर्रुख शियर है, तो मोहम्मद खां बंगश ने बंगश वंश को एस्टैब्लिश किया था। फर्रुख शियर, फर्रुख शियर के समय में मोहम्मद खान बंगश ने बंगश वंश को एस्टैब्लिश किया और कानपुर से लेकर के जो आपका कानपुर के नीचे का जो इलाका है वहां से लेकर के अलीगढ़ तक, अलीगढ़ इसके बीच में के बीच में ये बंगश पठान वंश जो है उसको एस्टैब्लिश किया है इसने, बंगश पठान वंश। वो आपने फर्रुखाबाद का नाम सुना होगा, फर्रुखाबाद, ये फर्रुखाबाद वाला जो मेन जोन है वो यही है, ठीक है। ये स्वतंत्र बंगश वंश के रूप में हुआ, लेकिन फाइनली जो है 1728 के आसपास अगर हम देखा जाए तो बुंदेली शासक एक थे जिनका नाम था छत्रसाल। 1728 में छत्रसाल ये बुंदेलखंड के शासक थे, बुंदेलखंड के, इन्होंने आक्रमण करके इसे जीत लिया, मराठों की सहायता ली थी इसमें, मराठों की सहायता से जीत लिया। ठीक है, तो ये रुहेलखंड और बंगश का छोटा सा इतिहास है जो मैंने आपको यहां पर बताया, कुछ खास नहीं है इसमें। तो आई होप कि आपको ये सारे के सारे पॉइंट्स हैं वो समझ में आ गए होंगे जो मैंने आपको यहाँ पर समझाए। तो आज के इस टॉपिक में अगर हम देखें तो हमने लगातार कई सारे राजवंशों को कवर किया है और लगातार जो कई सारे राजवंश कवर हुए हैं उसमें कौन-कौन से आपने देखे, आपने इसमें सिख समुदाय को देखा, सिखों को देखा, है ना। इसके अलावा जो राजपूताना थे, राजपूताना जो थे, जाट जो थे, और फिर आपने ये जो रुहेलखंड है, रुहेल और बंगश, रुहेल बंगश पठान, इनके बारे में आपने पढ़ा है। तो और इसके पहले मैंने आप लोगों को, इसके पहले अगर देखा जाए तो भाई हैदराबाद हो चुका है, हैदराबाद, कर्नाटक, हैदराबाद और कर्नाटक के उदय की कहानी सुना चुका हूं मैं आपको। बंगाल के उदय की कहानी सुना चुके हैं, अवध के बारे में मैं आपको बता चुका हूं, मैसूर के बारे में बता चुका हूं, है ना। और आपने पंजाब जो था, पंजाब जो सिख है उसको देख लिया, राजपूत देख लिए, जाट देख लिए, रुहेलखंड देख लिए, और मराठा भी, मराठा भी मैंने आपको बताया, मराठा साम्राज्य जो था वो सब भी आपको बताया। तो तमाम सारी जो चीज़ें थी वो मैंने आपको यहाँ पर क्लियर करी हैं। आई होप कि आपको ये सारे के सारे जो, शायद मराठा नहीं हुआ है अभी, इसमें मराठों को हम बाद में रखेंगे, अंग्रेजों के समय में ही हम इनके ऊपर डिस्कशन करेंगे, ठीक है। एक बार कंफर्म कीजिएगा क्या मराठा हुए नहीं हुए शायद। पर फिर भी अगर हम देखें तो ये जो 18वीं शताब्दी के, 18वीं सदी के जो स्वतंत्र राज्य थे, स्वतंत्र राज्य, इनके बारे में मैंने आप लोगों को काफी कुछ चीजें बता दी हैं। और अब यहां से अगर देखा जाए तो हम ये जान सकते हैं कि आगे चल करके किस तरीके से अंग्रेजों ने जो अपना एक्सपेंशन है वो किया है। राज्य उदित हुए और अंग्रेजों में मिल गए, हमने आपको बताया। अब अंग्रेजों का एक्सपेंशन होगा तो जो कुछ बैटल्स बीच में छूट गए हैं, जो कुछ महत्वपूर्ण युद्ध बीच में छूट गए हैं, उनको हम लोग कवर करेंगे। आपने देखा था कि जब बंगाल हम लोग पढ़ रहे थे तो उसमें प्लासी का युद्ध और बक्सर का युद्ध के बारे में हमने छोटा-छोटा पॉइंट बताया था, जब मीर कासिम और सिराजुद्दौला और इन सब लोगों के नाम आए थे, लेकिन ये नहीं बताया था कि वो युद्ध कैसे हुआ, किन परिस्थितियों में उसके परिणाम क्या हुए। तो उनको हम थोड़ा सा डिटेल में पढ़ेंगे और कुछ युद्ध प्रणालियों को पढ़ेंगे, अंग्रेजों के एक्सपेंशन के बारे में पढ़ेंगे और उसे लेकर के जाएंगे तब तक, उस समय की स्थिति तक लेकर के जाएंगे जब आपको पता चलेगा कि भाई देखिए किस क्रम में हम लोग पढ़ रहे हैं हिस्ट्री को। पहले यूरोपीय आए, कौन-कौन से आए वो बताया, फिर उन यूरोपियों के आपस में किस तरीके से डिस्प्यूट्स हुए और फाइनली किस तरीके से अंग्रेजों ने डचों पर, पुर्तगालियों पर, फ्रांसीसियों पर सब पे कब्जा कर लिया। और फिर मैंने आपको ये समझाया, बताया कि कैसे इन दोनों लोगों का जो देशी रियासतें थी उसमें इन्वॉल्वमेंट बढ़ा। फिर मैंने आपको बताया कि केंद्र में किस तरीके से मुगल कमजोर हुए और उस मुगलों के कमजोर होने का लाभ उठा करके फाइनली ब्रिटिशर्स ने अपने आप को यहाँ पर स्टैब्लिश करने में अन्य यूरोपीय शक्तियों के ऊपर महानता जो है वो सिद्ध करी। इसके बाद अगर हम देखें तो फिर हम शुरू हो गए थे कि 18वीं शताब्दी में मुगलों के कमजोर क्यों की हुए, यूरोपीय शक्तियों का उदय हुआ, इन्वॉल्वमेंट बढ़ा, तो उस समय जो क्षेत्रीय शक्तियां थीं वो कौन-कौन सी उदित हुई, उनको हमने यहाँ पर आपके बारे में बताया। अब हमें यह समझना होगा कि इन क्षेत्रीय शक्तियों के ऊपर अंग्रेजों का कब्जा हुआ है, अंग्रेज इनके ऊपर किस-किस प्रकार की संधियां करेंगे और उन सब का रिजल्ट जो है वो कैसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति तक जाएगा, जहां से ईस्ट इंडिया कंपनी जो है उसका कार्यकाल खत्म होगा। तभी आपको समझ में आएगा कि सुदृढ़ीकरण जो है वो किस प्रकार से हुआ है। ठीक है, तो ये यूनिट जो थी ये बहुत इंपॉर्टेंट थी, यूनिट टू, और आई होप कि आपको यूनिट टू के चैप्टर थ्री और फोर जो मैंने आपको बताए हैं बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। इससे संबंधित प्रश्नावलियां जो है हम अगले सत्र में आपके समक्ष ला करके देंगे। इस सेशन में अगर कोई चीज़ नहीं समझ में आई है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हम ज़रूर उन्हें एक्सेप्ट करेंगे। और आप अपने जो उत्तर लेखन है जो पिछले दो सेशंस में मैंने आपसे पूछे थे, तीन सेशंस में जाकर के देख लीजिएगा प्लेलिस्ट में, वहाँ पे क्वेश्चंस लिखे हुए हैं मेंस के, उनके आंसर राइटिंग करके आप हमें भेज सकते हैं। बाकी कोई भी डाउट्स हो तो आप हमारे टेलीग्राम से जुड़िए, इस लेक्चर का पीडीएफ आपको वहीं पे मिलेगा, हैंड रिटन इसी तरीके का, और टेलीग्राम से यहाँ से भी जुड़ सकते हैं, आप यहाँ से इसको स्कैन भी कर सकते हैं। तो फिलहाल आज के इस लेक्चर में इतना ही। एक जाते जाते एक बार फिर से आपको सूचित कर देना चाहता हूं कि सोमवार से जो आपका सेशन होगा वो शाम साढ़े पाँच बजे होगा। ठीक है, शाम को साढ़े पाँच बजे, पाँच बजे से आधे घंटे ये शेड्यूल जो है वो आगे खिसक गया है और साढ़े पाँच बजे से ही अभी आगे क्लास चलेगी, टिल फर्दर इंफॉर्मेशंस। आज हम आपको यहीं पर छोड़ करके जा रहे हैं। बढ़िया से पढ़ते रहिएगा, स्वस्थ रहिएगा, मस्त रहिएगा। कल मुलाकात करेंगे या अगले सत्र में मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।